दोस्तों, कभी आपने सोचा है एक ही घर में पैदा हुए दो भाइयों के रास्ते अपने समय पर अलग हो जाते हैं। कभी एक भाई पुलिस वाला बन जाता है तो एक भाई चोर, एक भाई success के टॉप लेवल को छूता है तो दूसरा शेमलेस कामों से पूरे परिवार का नाम डुबो देता है, जबकि उनकी एजुकेशन, उनकी अपब्रिंगिंग, यहाँ तक कि उनका खान पान सेम रहता है। ऐसा ही कुछ अक्सर हमें अपने समाज में देखने को मिलता है। जब हम दुनिया भर में किसी सफल आदमी के बारे में सोचते हैं और पढ़ते हैं तो मन में अचानक ये बात आ जाती है कि ऐसे लोगों के अंदर गॉड गिफ्टेड स्किल्स हैं। वो सक्सेसफुल लोग सफलता के जिस मकाम पर होते हैं, वो उन्हें देखकर हम भी सोचते हैं कि सफलता का वो लेवल उनके लिए ही बना है। ये काम हम कॉमन लोगों के लिए नहीं है। क्या वाकई सफल लोगों के पास कोई एक्स्ट्रा पावर होती है या वो बचपन से ही टैलेंटेड होते हैं? इन सभी बातों को जानने के लिए आज हम लेकर आए हैं famous English writer Robert Greene की बुक मास्टरी की समरी। अपने जीवन के अनुभव तथा सक्सेसफुल लोगों के जीवन पर किए गए अनेक एक्सपेरिमेंट से बनी ये बुक किसी भी व्यक्ति को अपनी फील्ड में टॉप लेवल तक पहुंचाने में पूरी तरह केपेबल है। दोस्तों, इस किताब में रॉबर्ट ग्रीन बताते हैं कि कोई भी इंसान जन्म से जीनियस नहीं होता। जन्म के समय हर बच्चा सादा कागज होता है। धीरे धीरे अपनी हॉबी की पहचान पर उस पर हार्डवर्क करने वाला कोई भी व्यक्ति अपनी फील्ड में मास्टर बन सकता है। ये बुक हमें बताती है कि आइंस्टाइन जब छोटे थे तो उन्हें रिलेटिविटी थ्योरी के बारे में नहीं मालूम था और ना ही उन्हें ये पता था कि उनके थ्रू एक ऐसी थ्योरी का इन्वेंशन होगा जो पूरी दुनिया को एनर्जी और मास के बीच डेरिवेशन बताने में मदद करेगी। ठीक ऐसे ही जब प्रसिद्ध संगीतकार फेमस म्यूजिशियन मोजार्ट पैदा हुए तो उन्हें नहीं पता था कि उनके हाथ से ऐसे सोनाटा का इन्वेंशन होगा जिससे पूरी दुनिया भर में संगीत बजेगा। कहने का मतलब ये है कि कोई भी व्यक्ति ऊपर से टैलेंट लेकर नहीं पैदा होता। प्रत्येक आदमी सफल हो सकता है। आपके अंदर भी कुछ ना कुछ ऐसा यूनिक टैलेंट अवश्य होगा जो अन्य में नहीं होगा। ये हो सकता है कि अभी आपका ये टैलेंट केवल हॉबी या इंटरेस्ट तक ही लिमिटेड हो, लेकिन दोस्तों, ये बुक आपको सिखाएगी कि कैसे आप अपनी हॉबी या इंटरेस्ट को मास्टरी में कन्वर्ट कर सकते हैं और कैसे आप अपनी फील्ड के किंग बन सकते हैं। आप इस बुक के माध्यम से उस अल्टीमेट पावर के बारे में भी जानेंगे जिसका यूज करके ही सभी व्यक्ति सफल होते हैं। दोस्तों, इस बुक में बताई गई बातों को अच्छी तरह समझकर आप भी उस अल्टीमेट पावर को गेन कर सकते हैं और अपनी फील्ड के मास्टर बन सकते हैं। और ये चीज कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि दुनिया में जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं ना, सभी ने यही रास्ता अपनाया है।
वो सभी लोग कॉमन लोगों की तरह ही पैदा हुए, लेकिन अपने टारगेट को जानकर उस पर मेहनत करके ही success तक पहुँचे। हर इंसान के पास कुछ ना कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें करना वो सबसे ज़्यादा पसंद करता है। जैसे कोई क्रिकेट खेलना बहुत पसंद करता है तो कोई गाना गाना बहुत पसंद करता है। ठीक ऐसे ही कोई खाली टाइम में चित्र बनाता रहता है तो कोई कविताएँ लिखता रहता है। इस पुस्तक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि यही काम जो हर आदमी खाली टाइम में सुकून से करना चाहता है, यही मेन वर्क है। यही वो काम है जो उस इंसान को success के हाईएस्ट लेवल तक पहुँचा सकता है। अगर वो इंसान इस काम के महत्व को जानकर उस पर काम करना शुरू कर दे। इस किताब में आप सीखेंगे कि कैसे आप अपनी हॉबीज या पैशन में मास्टरी हासिल कर सकते हैं। यहीं आप success के उन सभी फेसेस को सीखेंगे जिन पर चलकर कोई भी कठिन से कठिन काम भी आसानी से कर सकता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं इस किताब के माध्यम से रॉबर्ट ग्रीन द्वारा बताए गए कुछ ऐसे लेसन्स के बारे में जिन्हें सुनकर आप भी अपनी फील्ड में मास्टर बन सकते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ कुकू एफएम पर। नमस्कार दोस्तों, आप सुन रहे हैं कुकू एफएम पर मास्टरी किताब की बुक समरी। इस किताब के ऑथर हैं रॉबर्ट ग्रीन। मैं हूँ आरजे शिमाइला परवेज। सुनते रहिए कुकू एफएम। सुने जो मन चाहे। अपने टारगेट को जाने। दोस्तों, इस किताब के पहले चैप्टर में ऑथर रॉबर्ट ग्रीन ने इस बात पर फोकस किया है कि कोई भी इंसान अपनी फील्ड में सक्सेसफुल हो सकता है, लेकिन शर्त यह है कि वो फील्ड उसकी हॉबी होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसका मन कुछ और करने को कर रहा है, लेकिन वो कर कुछ और रहा है। ऐसे में उस इंसान के सक्सेसफुल होने के तो कोई चांसेस होते ही नहीं हैं, बल्कि उसकी life में और ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं। अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो आपको अपने जीवन का मेन टारगेट पता होना चाहिए। अगर दो आदमी किसी रास्ते पर चल रहे हैं, उनमें से किसी एक को अपनी मंजिल के बारे में पूरी नॉलेज है और इसके ऑपोजिट दूसरा ये नहीं जानता कि उसे जाना कहाँ है, तो ये बात क्लियर है, जिस आदमी को अपना टारगेट पता है वो दूसरे आदमी के कंपैरिजन में ज्यादा आसानी और तेजी से अपने टारगेट की ओर बढ़ता चला जाएगा, जबकि ठीक उसके अपोजिट दूसरा आदमी जिसे ये तक नहीं पता है कि उसे कहाँ जाना है और उसके मन में डर होगा। इसलिए अपने जीवन का टारगेट हर इंसान को पता होना चाहिए। दोस्तों, ये बुक हमें बताती है कि कैसे कोई भी इंसान मैनर्स को फॉलो करके अपने जीवन का टारगेट पता कर सकता है और उस पर काम करके एक सक्सेसफुल इंसान बन सकता है। तो आइए अब हम उन इंस्ट्रक्शंस के बारे में जानते हैं जो हमें हमारी life में हमारे लिए सबसे अच्छा टारगेट पता करने में हमारी हेल्प करेंगे। सबसे पहले है नंबर वन पर अपने नेचर को पहचानें। दोस्तों, जब हम किसी सक्सेसफुल इंसान को देखते हैं या उससे मिलते हैं तो अक्सर हम में ऐसी सोच पैदा हो जाती है जो हमें छोटा बनाती है। हम सोचने लगते हैं कि शायद इस इंसान में कोई इंटरनल पावर है जो इसको भीड़ से अलग बनाती है, जो कि हमारे अंदर नहीं है। बस यही छोटी सोच हमें उन अनसक्सेसफुल लोगों की लाइन में खड़ा कर देती है, जिनमें सक्सेसफुल होने के चांसेस तो होते हैं, लेकिन उनकी ये छोटी सोच उन्हें आगे नहीं जाने देती। इसलिए दोस्तों, हमेशा अपनी सोच को पॉजिटिव रखो। इस दुनिया में कोई भी इंसान कोई इंटरनल पावर लेकर नहीं पैदा होता है। सब कॉमन तरीके से ही पैदा होते हैं। उस समय सबकी मेंटली और फिजिकली सिचुएशन लगभग एक जैसी ही होती है, लेकिन उन सभी का फ्यूचर उनकी सही दिशा में मेहनत का परिणाम होता है। किसी भी फील्ड में मास्टर बनने के लिए कोई भी एज, कोई भी जेंडर या फिर फाइनेंशियल बैकग्राउंड मैटर नहीं करता है, और ना ही ये चीज़ें आपको आगे बढ़ने में ज़्यादा दिन तक रोक सकती हैं। अगर हम दुनिया भर के कुछ सक्सेसफुल लोगों के बारे में बात करें, जैसे Leonardo da Vinci, Dalai Lama, Einstein, Mahatma Gandhi, Bill Gates और स्टीव जॉब्स जैसे लोग, ये लोग सफलता के सबसे टॉप लेवल तक गए हैं। इनकी पहचान पूरी दुनिया में है। लोग इन्हें अपना आइडियल मानते हैं। लेकिन यही आपको ये देखना होगा कि ये सभी लोग सक्सेसफुल हैं, लेकिन फिर भी इनके बैकग्राउंड चेंज हैं। इन सब की फील्ड अलग-अलग हैं और सभी अपने-अपने फील्ड के मास्टर हैं। अब अगर आपका मानना यह है कि सफल लोगों के पास कोई इंटरनल पावर होती है, वो हर फील्ड में कामयाब हो सकते हैं, तो आपकी ये सोच गलत है। क्योंकि अगर आप महात्मा गांधी को एक बिजनेसमैन के रूप में ऑब्जर्व करके देखें तो क्या वो कामयाब हो सकते थे? या फिर बिल गेट्स एक साइंटिस्ट के रूप में अपनी पहचान बना सकते थे? हम्म, कभी नहीं। इसी तरह दलाई लामा एक दार्शनिक के रूप में जाने जाते हैं, और अगर वो प्रोस्पेक्टर न होकर इंजीनियर बनने में फोकस करते तो शायद आज वो जहां पर हैं वहां कभी नहीं पहुंच पाते, क्योंकि प्रोस्पेक्टर बनना उनके बचपन की डिजायर रही होगी। लेकिन भले ही ये लोग अपने इंटरनल डिजायर की वजह से एक सक्सेसफुल इंसान बन पाए और इतने फेमस हो पाए, लेकिन ये काम उतना आसान नहीं होता। इनमें से ज्यादातर सक्सेसफुल लोगों को अपनी अपनी सिचुएशन की वजह से बहुत सारी ऐसी चीजें करनी पड़ती हैं जिनमें शायद इनका इंटरेस्ट इतना ना हो। जैसे महात्मा गांधी विदेश में लॉ पढ़ने गए थे, लेकिन भारत लौटकर इन्होंने अपनी मेन ओरिजिन हॉबी को पहचाना और दुनिया भर में एक सक्सेसफुल लीडर के रूप में अपनी पहचान बनाई।
ठीक ऐसे ही शायद आप जानते हों भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, जो आज पूरी दुनिया में क्रिकेट के बादशाह और फिनिशर के रूप में जाने जाते हैं। वो शुरुआत से क्रिकेटर नहीं थे। वो पहले रेलवे डिपार्टमेंट में एक नौकरी करते थे, लेकिन उन्होंने अपने पैशन को पहचाना और उस पर काम किया, जिसकी वजह से आज वो success के हाईएस्ट लेवल पर हैं। तो दोस्तों, अगर सभी सक्सेसफुल लोग पहले ही ये सोच लेते कि वो जहाँ जिस प्रोफेशन में एंटर कर चुके हैं वहीं इनकी दुनिया है, तो ये कभी भी एक कामयाब इंसान नहीं बन पाते। इसलिए अपने दिमाग से सबसे पहले तो हमें ये बात हटानी होगी कि सक्सेसफुल लोग कुछ और ही होते हैं। वो भी हमारे और आपके जैसे कॉमन ही होते हैं और जैसे वो अपनी फील्ड के मास्टर हो सकते हैं, उसी तरह हम भी अपनी फील्ड के मास्टर बन सकते हैं। इसमें कोई डाउट नहीं है। हम प्रेजेंट टाइम में कुछ भी कर रहे हों, किसी भी सिचुएशन में हों, लेकिन अगर हमें मास्टर बनना है, हमें हाईएस्ट लेवल की success को पाना है, तो हमें अपने ओरिजिन की ओर लौटना होगा। वही एक रास्ता है जिस पर चलकर ही हम मास्टरी हासिल कर सकते हैं। इसके लिए ये ज़रूरी है कि हम टाइम रहते अपने पैशन की ओर मुड़ जाएं। नंबर दो, अपना इंटरेस्टेड फील्ड पता करें। दुनिया भर में 90 परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो अपने पैशन पर काम नहीं कर पाते। वो ऐसा काम करते हुए अपनी life बर्बाद कर देते हैं जिसमें उनका कोई इंटरेस्ट नहीं होता और बाद में कहते हैं कि वो सफल नहीं हो सके। दोस्तों, जब हमें ये भी नहीं पता होगा कि हमें करना क्या है, हमारा इंटरेस्ट क्या है, तो हम सक्सेसफुल कैसे हो सकते हैं? हम success तक कैसे पहुंच सकते हैं? रॉबर्ट ग्रीन मानते हैं हर इंसान अपने अंदर एक स्पेशल हॉबी रखता है। वही हॉबी उसे एक सक्सेसफुल इंसान बनाने में उसकी हेल्प कर सकती है। लेकिन कई बार हर इंसान अपना टारगेट आसानी के साथ सर्च नहीं कर पाता। वो ये जान ही नहीं पाता कि उसका इंटरेस्ट आखिर है कहाँ। ऐसे लोगों के लिए इस चैप्टर में बताया गया है कि कैसे वो अपने life के टारगेट को आसानी से अचीव कर सकते हैं। जब हमें अपना टारगेट सर्च करने में परेशानी होने लगे, हमें लगे कि हम अपने जीवन का सही एम नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो सबसे पहले हमें अपने बचपन की ओर लौटना चाहिए और हमें ये देखना चाहिए कि बचपन में जब हम पर कोई प्रेशर नहीं होता था तो खाली समय में हम क्या करते थे। शायद आज हम पैसा कमाने के चक्कर में वो काम कर रहे हैं जिस काम को करने में हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन बचपन में हमारे ऊपर तो ऐसा कोई प्रेशर नहीं रहता था।
हम ज़्यादातर वही काम करते हैं जो हमारा पैशन होता है। हम बचपन में वही काम करना पसंद करते हैं जो हमारी हॉबीज होती हैं और जो काम करने से हमें पीस मिलती है, खुशी मिलती है। इसलिए दोस्तों, इस चैप्टर के मीडियम से रॉबर्ट ग्रीन बताते हैं कि बचपन के इंटरेस्ट को जानकर हम अपनी life के एम्स जान सकते हैं। हम अपने पास्ट में देखें कि क्या करना हमें सबसे ज़्यादा पसंद था और अपना राइट पैशन पहचान कर उस पर काम स्टार्ट कर दें। नंबर तीन, change your ways not aim. Leonardo da Vinci जब एक छोटे से स्टूडियो के लिए चित्र बनाते थे तो उन्हें उनकी एबिलिटी के हिसाब से पैसे नहीं मिलते थे, बल्कि उन्हें कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बॉन्डिंग में काम करना पड़ता था। ये सब देखकर विंची ने उस स्टूडियो को छोड़ दिया और एक दूसरी जगह जिसे एलन कहते थे वहीं चले गए, जहाँ उनके टैलेंट की काफी पहचान मिली। वो सीधे क्लाइंट के लिए पेंटिंग्स बनाने लगे, जहाँ से उन्हें अच्छी खासी इनकम मिलने लगी। दोस्तों, लियोनार्डो दा विंची के इस एग्जाम्पल से राइटर हमें बताते हैं कि कभी-कभी सही रास्ते पर चलते हुए भी भटकने की सिचुएशन आ जाती है। ऐसे समय में हमारा मन हमारे एम से भटकने लगता है। जब हम अपनी एबिलिटी के हिसाब से आउटपुट नहीं दे पाते या नहीं हासिल कर पाते तो हमें लगता है कि हमारा टारगेट ही खराब है, जबकि रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। इसलिए ऑथर बताते हैं कि अगर हमारा टारगेट सही है तो हमें केवल अपने रास्ते चेंज करने चाहिए, ना कि एम। नंबर चार, पुरानी बातें छोड़ दें। बुक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि life उतनी बड़ी नहीं है जितनी सीरियसली से हम इसे लेते हैं। वो ये बिल्कुल नहीं कहते कि life को सीरियसली ना लें, बल्कि उस बात पर फोकस करते हैं जिसमें इंसान अक्सर अपने करियर के चक्कर में पूरी life गलत काम करने में खराब कर लेता है। इसलिए रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं कि समय के साथ जब आपको लगे कि आपने गलत प्रोफेशन चुन लिया है जिसमें आपका बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, तो आप उसे उसी समय छोड़ दें, क्योंकि बिना इंटरेस्ट आप उस काम में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। इसलिए गलत रास्तों से जितना जल्दी हो सके बाहर निकल आएं। सीखने की शुरुआत। दोस्तों, इस चैप्टर में ऑथर success की पहली सीढ़ी के बारे में बताते हैं, जिसके बगैर मास्टरी जैसा एम अचीव करना एक ड्रीम है। वो कहते हैं कि कॉलेज life के बाद जैसे ही हम अपनी प्रोफेशनल life में एंट्री करते हैं तो वहाँ के वर्क कल्चर को जानना, समझना जिस स्टेज में आता है उसे अप्रेंटिसशिप कहते हैं।
अप्रेंटिसशिप किसी बड़ी बिल्डिंग को तैयार करने में बेस के जैसे काम करती है। यहाँ हम बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस में खुद को पाते हैं जिनके बारे में हमने कुछ सोचा भी नहीं होता है। किसी भी फील्ड में मास्टरी हासिल करने के लिए किसी भी इंसान को लगभग बीस हजार घंटे की कंटिन्यू मेहनत या दस साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है, जिसमें वो डिफरेंट टाइप के स्किल्स, टिप्स, मैनर्स और डिसिप्लिन सीखता है। सीखने का ये प्रोसेस इतना फंडामेंटल होता है कि चाहकर भी कोई भूल नहीं पाता। इन बीस हजार घंटों के शुरुआती दो से चार हजार घंटे अप्रेंटिसशिप में आते हैं। आगे चार्ल्स डार्विन का एग्जाम्पल लेकर हम अप्रेंटिसशिप के इंपॉर्टेंस को समझते हैं। दोस्तों, चार्ल्स डार्विन जब छोटे थे तो उनका मन पढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं लगता था। घंटों बैठकर सिलेबस की किताबें पढ़ना उनके लिए सबसे बोरिंग काम था। ये सब देखकर उनके पिताजी को बहुत परेशानी होती थी। वो जानते थे कि बिना पढ़ाई, बिना करियर, बिना पैसों के लाइफ में कितना स्ट्रगल होता है। वो बात बात पर चार्ल्स को डांटते, उसे समझाते, पर चार्ल्स का पढ़ाई में कोई इंटरेस्ट नहीं जगा। एक दिन उनके पिता ने नाराजगी से चार्ल्स से कहा कि तुम दिन भर हंटरिंग करते रहते हो, न पढ़ना न लिखना, तुम पूरे परिवार के नाम पर कलंक हो। ये बातें चार्ल्स जिंदगी भर भुला नहीं पाए। जब चार्ल्स पंद्रह साल के हुए तब उनके पिता ने उनके करियर के प्रति अधिक एक्टिविटी दिखाते हुए उन्हें एलन बेरा मेडिकल स्कूल भेज दिया। लेकिन चार्ल्स को खून देखना बिल्कुल पसंद नहीं था, इसलिए वो वहां ज्यादा दिनों तक रुक नहीं पाए और वापस अपने घर लौट आए। लेकिन चार्ल्स के पिता उनके लिए कोई भी करियर सर्च करने के लिए तैयार थे। वो चाहते थे कि किसी भी तरीके से इसे चार पैसे कमाना सिखाया जाए। चार्ल्स के पिता ने किसी छोटे गांव के एक चर्च में उसे पादरी के रूप में लगवाने का फैसला किया और बदले में चार्ल्स से कह दिया कि पादरी बनकर उन्हें ठीक-ठाक पैसा तो मिलेगा ही, बल्कि खाली टाइम भी मिलेगा जिसमें वो अपनी रिसर्च कर सकते हैं, जिसे उसके पिता पागलपन कहते थे। सैंपल कलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि चार्ल्स को ये सब बहुत पसंद था। लेकिन चर्च में पादरी बनने के लिए किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री होना जरूरी था, इसलिए चार्ल्स को उनके पिता ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में डिग्री अचीव करने के लिए भेज दिया। इसलिए चार्ल्स का फिर से बैड टाइम स्टार्ट हो गया, क्योंकि वो बिना इंटरेस्ट के पढ़ाई कर रहे थे। दोस्तों, अपनी पढ़ाई के टाइम चार्ल्स ने अपने एक प्रोफेसर हेस्लो से दोस्ती कर ली।
खाली समय मिलने पर वो उनके पास रहना पसंद करते थे। चार्ल्स को केवल बॉटनी पढ़ना पसंद था और वो दिन भर मर चुके कीड़े मकोड़ों के सैंपल कलेक्ट किया करते थे। कुछ समय बाद जब उनकी पढ़ाई खत्म हुई, उन्हें बैचलर ऑफ आर्ट की डिग्री मिल गई। वो घर लौट आए, लेकिन उनके लौटते ही उनके हाथ में प्रोफेसर हेंसलो का एक पत्र लगा, जिसमें प्रोफेसर ने उन्हें एक जहाज पर बिना किसी सैलरी के न्यूट्रलिस्ट की पोस्ट पर नौकरी दिला दी थी, जिसमें चार्ल्स को पूरे वर्ल्ड की ट्रिप पर पानी के एक शिप के थ्रू पूरी टीम के साथ जाना था। लेकिन ये काम ऐसा था जिसमें पैसा नहीं मिलने वाला था, तो चार्ल्स के पिता ने तुरंत मना कर दिया। कुछ समय तक सोचने के बाद चार्ल्स ने जहाज पर जाने का फैसला किया और पिता से दोबारा जाने के लिए रिक्वेस्ट की। इस बार उनके पिता भी मान गए। अब चार्ल्स का नया सफर शुरू हो चुका था। वो सालों की यात्रा पर अपनी फैमिली से दूर रहने वाले थे। शिप पर आती पर डे की परेशानियाँ और खाने की बहुत अच्छी व्यवस्था ना होने के कारण चार्ल्स डार्विन की हेल्थ डे बाय डे बिगड़ने लगी। उनके दिल में ये बात बहुत डीपली बैठ चुकी थी कि अब वो सालों तक अपने घर वालों से दूर रहेंगे। वो जिस शिप पर जाने वाले थे उसके कमांडर का नेचर भी बहुत अच्छा नहीं था। वो बात बात में चार्ल्स को उल्टी सीधी बातें सुनाया करता था। इतना सब देखकर कभी-कभी चार्ल्स डिप्रेस्ड हो जाते थे और अपने इस फैसले पर बहुत पछताते थे। लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया। वो साउथ अमेरिका की नई-नई जगहों पर जाकर रिसर्च में अपने सीनियर्स का हाथ बटाने लगे। यहाँ उन्हें बहुत कुछ नया सीखने को मिल रहा था, जिसकी चार्ल्स ने जीवन में कभी इमेजिनेशन भी नहीं की थी। उन्होंने वहाँ बड़े-बड़े एनिमल्स की ओल्ड डेड बॉडी देखी। वो जहाँ से बिलोंग करते थे, ऐसे जानवर वहाँ नहीं पाए जाते थे। उन्होंने तमाम सारे सैंपल कलेक्ट किए, उन पर रिसर्च की और उससे एक थ्योरी निकाली कि एनिमल्स की ग्रोथ नेचर का एक प्रोसेस है। टाइम के अकॉर्डिंग उनका शेप, उनकी बॉडी और उनकी नीड्स चेंज होती रहती हैं। इसी थ्योरी को आगे चलकर पूरी दुनिया में डार्विनवाद के नाम से जाना गया। तो दोस्तों, यहाँ हमने देखा कि डार्विन की लाइफ में कितनी मुश्किलें आईं। अप्रेंटिसशिप का स्टेज जितना समझा जाता है, रियलिटी में उतना इजी नहीं होता, लेकिन कंटिन्यू सीखने की डिजायर से सब कुछ पॉसिबल है। ये हमें चार्ल्स डार्विन की कहानी पढ़कर पता चलता है। दोस्तों, जब हम अपनी एजुकेशन पूरी करके अपने करियर की ओर बढ़ते हैं तो जो शुरुआती दौर आता है ना, उसे अप्रेंटिसशिप कहते हैं। अप्रेंटिसशिप में हम अपने करियर यानी फील्ड में काम आने वाले प्रोसेस के बारे में सीखते हैं।
अप्रेंटिसशिप का टारगेट पैसा कमाना नहीं होता, बल्कि हम अप्रेंटिसशिप के माध्यम से अपने फ्यूचर में काम करने के तरीके, उसमें आने वाली प्रॉब्लम्स और उनके सोल्यूशन के बारे में नॉलेज गेन करते हैं। ऑथर के अकॉर्डिंग अप्रेंटिसशिप के लिए हमको ऐसे वर्क प्लेस का चुनाव करना चाहिए जहाँ हम अपने इंटरनल नॉलेज को डेवलप कर सकें। शुरुआत में हमें ये नहीं देखना चाहिए कि इस अप्रेंटिसशिप में हमें कितना पैसा मिल रहा है, बल्कि हमें ये देखना चाहिए कि हम जिस जगह अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं उस जगह हमको सीखने को कितना मिल रहा है। कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज गेन करना ही एक अप्रेंटिस का टारगेट होना चाहिए। तो दोस्तों, जिस तरह हर काम के लिए कुछ ज़रूरी स्टेजेस होती है ना, उसी तरह अप्रेंटिसशिप भी कुछ स्टेजेस में पूरी होती है। किसी वर्क प्लेस में आप एंटर करते ही सब कुछ सीख जाएं, ये तो इम्पॉसिबल है। मास्टरी बुक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग अप्रेंटिसशिप में एंटर करने वाले अप्रेंटिस को नीचे लिखे हुए तीन फेजेस में अपने अप्रेंटिस को पूरा करना चाहिए। नंबर वन, डीप ऑब्जर्वेशन। ये अप्रेंटिसशिप का सबसे पहला स्टेज होता है। जैसे ही कोई अप्रेंटिस अप्रेंटिसशिप में एंटर करता है तो उसे सबसे पहले इसी स्टेज का ध्यान रखना चाहिए। अपनी अप्रेंटिसशिप के सबसे शुरुआती टाइम में हमें एक डीप ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत होती है। हमें अपने वर्क प्लेस पर होने वाली सभी प्रोसेसेस को बड़ी डीपली समझना चाहिए। हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि हम जिस फील्ड में अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं उसमें कोई प्रोसेस ऐसा ना बचे जिसके बारे में हमें जानकारी ना हो। हमें शुरुआत में इमेजिनेशन करने की गलतियां नहीं करनी चाहिए। ये चीज़ें हमारे अप्रेंटिसशिप में हमारे लिए डेंजरस हो सकती हैं। जिस प्रोसेस के बारे में हमें डीप नॉलेज ना हो उस पर अपने आप एक्सपेरिमेंट नहीं करने चाहिए। इससे हम अपने बॉस की नज़रों में गलत बन सकते हैं। दोस्तों, जहां तक पॉसिबल हो हमें शुरुआत में ही पूरे प्रोसेस को डीपली अपने अंदर कन्वर्ट कर लेना चाहिए। फिर हमें अपने इस ऑब्जर्व्ड नॉलेज का यूज अपनी वर्क प्लेस पर करना चाहिए। सही तरह से काम करने की art आपके वर्क प्लेस पर आपके सेक्टर के और लोगों पर इंप्रेशन डालती है, इसलिए इसका ध्यान हमेशा रखें। अप्रेंटिसशिप के इस पहले फेज में हमें सबसे ज्यादा ध्यान अपने आप को साबित करने पर देना चाहिए और समय मिलते ही अपने आप को सबसे अच्छा साबित करना चाहिए। Number two, skill enhancement. Apprenticeship के इस दूसरे स्टेज को प्रैक्टिस मोड भी कहते हैं। ये अप्रेंटिसशिप का एक इंपॉर्टेंट स्टेज है।
पहले फ़ेज़ में हम जो कुछ भी सीखते हैं, अब हम उसकी एक्सरसाइज इस फ़ेज़ में करते हैं। किसी भी चीज़ को एक बार सीखने के बाद जब हम उसकी एक दो बार एक्सरसाइज करते हैं ना तो वो चीज़ हमारे माइंड के सबकॉन्शियस हिस्से में बैठ जाती है और इसके बाद वो चीज़ पूरी life के लिए हमारे दिमाग से निकाले नहीं निकलती। इसलिए एक अच्छी अप्रेंटिसशिप में प्रैक्टिस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। पहले फ़ेज़ में आपने अपने वर्क प्लेस पर जो कुछ भी सीखा है, अब इस फ़ेज़ में ज़रूरत होती है कि आप उसको अपने वर्क प्लेस पर होने वाले प्रोसेस में अप्लाई करें। हमको ये ध्यान रखना चाहिए कि हम एक समय में ही स्किल पर काम करें, उसी को सीखें और उसके बाद उसी पर प्रैक्टिस करें। पहले स्टेज में डीप ऑब्जर्वेशन के बाद जब हम प्रैक्टिस शुरू करते हैं ना तो कई बार हम अपने इस काम से बोर हो जाते हैं। कभी कभी हम इसे छोड़ भी देते हैं, लेकिन रियलिटी कुछ और है। प्रैक्टिस के दौरान मिलने वाला फ़िज़िकल और मेंटली पेन हमारे माइंड को और स्ट्रांग बना देता है। ये पेन केवल कुछ टाइम के लिए होता है, उसके बाद वही काम हमें आसान लगने लगता है। दोस्तों, इस बुक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि किसी भी स्किल पर लगातार तीन घंटों की डीप प्रैक्टिस से अच्छा है आप आठ घंटे आराम से प्रैक्टिस करें। ऐसा करने से आप उन चीज़ों को और अधिक अच्छी तरीके से सीख पाएँगे। अप्रेंटिसशिप के इस स्टेज में कई बार हमें लगता है कि हम ये काम नहीं कर पाएँगे और हमें इससे बाहर निकल जाना चाहिए। लेकिन अगर आप इससे बाहर निकलते हैं तो आपको रियल खुशी नहीं मिलेगी। राइटर के अकॉर्डिंग रियल प्लेजर उसी को मिलता है जो ये फ़ेज़ पूरा करता है। रियल जॉय चैलेंजेस के सामने झुकने से नहीं है, बल्कि उसको क्रॉस करने में है। ऑथर कहते हैं कि किसी भी इंसान को रियल जॉय अपने स्किल्स में मास्टरी हासिल कर लेने के बाद मिलने वाली पावर से मिलता है। नंबर थ्री, प्रैक्टिकल। अप्रेंटिसशिप के इस तीसरे और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेज को एक्टिव मोड कहते हैं। यही हम पिछले दोनों फेजेस में सीखे गए नॉलेज और प्रैक्टिस किए गए नॉलेज को अपने प्रैक्टिकल मोड में कन्वर्ट करते हैं। हमने जो कुछ पहले फ़ेज़ में प्रोसेस को सीखा और दूसरे फ़ेज़ में मास्क प्रोसेस का एक्सरसाइज किया, उसको यहीं पर प्रैक्टिकल के तौर पर लागू करते हैं। यहाँ हम दोनों फेजेस में जिन प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं, उनको अपने माइंड से सॉल्यूशन देने का काम करते हैं। आइडियल अप्रेंटिसशिप पूरी करने की स्ट्रैटेजी। दोस्तों, आगे लेखक रॉबर्ट ग्रीन एक आइडियल अप्रेंटिसशिप पूरी करने के लिए कुछ ज़रूरी स्ट्रैटेजीज बताते हैं। अगर हम उनको अपने वर्क प्लेस पर अप्लाई करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आइए जानते हैं रॉबर्ट ग्रीन की बताई गई कुछ स्ट्रैटेजीज के बारे में जो एक आइडियल अप्रेंटिसशिप पूरी करने के लिए ज़रूरी हैं। नंबर वन, नॉलेज को बढ़ाते रहें।
दोस्तों, हमें अपनी अप्रेंटिसशिप करते समय अपने वर्क प्लेस में अपने मेंटर, आसपास के लोगों और उससे रिलेटेड किताबों से अपनी फील्ड की नॉलेज को गेन करते रहना चाहिए। अपनी नॉलेज को डेवलपमेंट करने का ये हुनर आपको आपकी फील्ड में काम करने वाले बहुत सारे लोगों से आपको अलग कर देगा। नंबर टू, बच्चों जैसे रहें। दोस्तों, जब हम किसी वर्क प्लेस पर अप्रेंटिसशिप कर रहे होते हैं तो ये ज़रूरी हो जाता है कि हमारे अंदर ईगो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। हमें उस छोटे से बच्चे की तरह होना चाहिए जिसे हर कोई प्यार करना चाहता है। इससे आपके सीनियर्स को आपको वो सारी बातें बताने में कभी हेजिटेशन नहीं होगी जो आपकी अप्रेंटिसशिप के लिए बहुत ज़रूरी है। नंबर तीन, कैसे और क्या की अंडरस्टैंडिंग पैदा करें। दोस्तों, जब हम अपनी फील्ड में अप्रेंटिसशिप कर रहे होते हैं तो हम चीज़ों पर इतनी अच्छी तरीके से ध्यान नहीं दे पाते जैसे हमें देना चाहिए। हमें चीज़ों को सिर्फ देखने की बजाय वो कैसे काम करती हैं इस पर ध्यान देना चाहिए। हमें अपने वर्क प्लेस की एक पूरी पिक्चर अपने दिमाग में खींच लेनी चाहिए। हमें अपने पूरे प्रोसेस के बारे में डीपली नॉलेज लेनी चाहिए और एक डीपली समझ अपने अंदर डेवलप करनी चाहिए। नंबर चार, अपने ऑपोजिट बने। लेखक रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि कई बार हम अपनी तारीफ में इतने खो जाते हैं कि हम गलत काम को भी सही मान लेते हैं, क्योंकि वो हमने किए होते हैं। इसलिए हमें हमेशा अपना सबसे बड़ा ऑपोजिट होना चाहिए। हमें अपने कामों की खुद कभी तारीफ नहीं करनी चाहिए। नंबर पाँच, अपने फेलियर को एक्सेप्ट करें। कोई भी इंसान किसी भी सेक्टर में आते ही मास्टर नहीं बन जाता। success पाने के लिए हमको कई बार फेलियर को भी फेस करना पड़ता है। इसलिए हमें उन सभी फेलियर्स को एक्सेप्ट कर लेने के लिए तैयार रहना चाहिए जो हमें हमारे करियर सेक्टर में देखने के लिए मिल सकती हैं। हमें जितनी बार हमारे सेक्टर में फेलियर मिलेगी, उससे हमारा कॉन्फिडेंस और बढ़ेगा। हम चीज़ों को और अच्छे तरीके से जान पाएँगे। अपने काम पर फोकस करें। दोस्तों, इस दुनिया में दो तरीके के लोग होते हैं। एक वो जो फेक life जीने में बिलीव करते हैं और एक वो जो रियलिटी में जीते हैं। पहले तरीके के जो लोग होते हैं ना, वो हमेशा अपनी life में आने वाली सेटिस्फैक्शन और खुशियों के बारे में सोचा करते हैं। life के चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना उनके लिए सबसे कठिन काम होता है। वो छोटी छोटी प्रॉब्लम्स देखकर भाग जाना चाहते हैं। उनके लिए ये life सिर्फ लग्जरीज टाइम स्पेंड करने के लिए मिली है। वो हमेशा चाहते हैं कि सब कुछ वैसा ही होता रहे जैसा वो चाहते हैं।
और दूसरी तरफ वो लोग होते हैं जो life की रियलिटी को समय रहते जान लेते हैं। वो जानते हैं कि life में हमेशा सेटिस्फैक्शन नहीं मिल सकता, हमेशा खुशियाँ ही नहीं मिलती। इन सेटिस्फैक्शन से पहले हमें मिलते हैं चैलेंजेस। ये चैलेंजेस छोटे छोटे टास्क के रूप में मिलते हैं, जिसे पूरा करके ही कोई आदमी छोटी सी छोटी खुशियाँ पाता है। ऐसे इंसान पहले ही जान लेते हैं कि सब कुछ इस दुनिया में उनके मन के अकॉर्डिंग नहीं हो सकता, इसलिए वो आगे हर सिचुएशन में काम करने के लिए तैयार रहते हैं। अब जब हम किसी वर्क प्लेस में एंटर करते हैं तो वहाँ पर आने वाली प्रॉब्लम्स, आने वाले चैलेंजेस, आने वाली कठिनाइयों को देखकर हमारे मन में तरह-तरह के थॉट्स आते हैं। कई बार लोगों का मन काम के प्रेशर से बोर हो जाता है और वो उसे जल्दी ही छोड़ देते हैं। कई बार लोग डिप्रेस्ड हो जाते हैं और अपनी life को गालियां देने लगते हैं। कई बार ऐसी सिचुएशन में लोग नए-नए रास्ते तैयार करने लगते हैं। वो अपने वर्क प्लेस पर अपने आसपास के लोगों से दोस्ती करके उनसे फ्रेंडली रिलेशनशिप बनाकर अपने काम को इजी करना चाहते हैं। कई बार वो अपने सीनियर से दोस्ती कर लेते हैं, जिससे ज़्यादा चैलेंजेस आने पर उन पर काम का इतना प्रेशर उनके सीनियर ना बनाएं। दोस्तों, इस बुक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं, प्रॉब्लम से निकलने का ये तरीका हमारी सबसे बड़ी भूल होती है। इससे हम उस समय तो अपने अंदर खुशी फील करते हैं, लेकिन फ्यूचर में फिर ऐसी प्रॉब्लम्स आने पर हम उनको फेस नहीं कर पाते। रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि किसी भी प्रॉब्लम को इग्नोर करके आगे नहीं बढ़ा जा सकता। अगर हमें life में आगे बढ़ना है तो प्रॉब्लम्स और एक्सेप्टेशंस को फेस करना चाहिए। जो इंसान प्रॉब्लम्स को फेस करना सीख गया, उसके लिए दुनिया के बड़े से बड़े चैलेंजेस भी आसान हो जाते हैं। इसलिए ऑथर का मानना है कि अपने वर्क प्लेस में होने वाले हर एक प्रोसेस को बहुत अच्छी तरह से सीखें और उसमें आने वाली हर समस्या को फेस करने में अपने सीनियर से हेल्प लें, ताकि आने वाले समय में जब कभी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आए आपके सामने तो आप उनसे मुंह ना मोड़ें, बल्कि आपके पास उनसे लड़ने के लिए नए-नए आइडियाज़ अवेलेबल रहें। आगे ऑथर इस बात पर भी जोर देते हैं कि जीवन में कामयाब बनने के लिए जितनी ज़रूरत आपकी उस काम के प्रति इंटरेस्ट और मेहनत की है, उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरत है एक अच्छे टीचर की। जी हाँ, अपनी फील्ड के बारे में जिस इंसान के अंडर में रहकर आप सीखते हैं, उसका इफेक्ट आपके अंदर जीवन भर दिखता है। या किसी अनसक्सेसफुल आदमी से एजुकेशन लेते हैं जिसके पास ना तो उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है और ना ही success, तो बहुत कम चांसेस होते हैं कि आप अपने जीवन में या अपनी फील्ड में मास्टरी हासिल कर सकें। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप जिसके अंडर में रहकर अपनी फील्ड के बारे में सीख रहे हैं, वो उस फील्ड का मास्टर होना चाहिए, जो आपको आगे उस फील्ड में आने वाली समस्याओं के बारे में बताता रहे और उनका सॉल्यूशन भी समय-समय पर आपको सिखाता रहे।
दोस्तों, एक अच्छा टीचर या ट्रेनर खोज लेने के बाद ज़रूरी होता है खुद को सरेंडर करना। राइटर का मानना है कि इस दुनिया में सबको अपनी प्रेस्टीज और सेल्फ रेस्पेक्ट की चिंता रहती है और हर कोई चाहता है कि दूसरा इंसान उसको सम्मान दे। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप अपने वर्क प्लेस के ट्रेनर से जब भी बात करें तो अपना ईगो दूर रखकर बात करें। काम करते समय अगर वर्क प्लेस पर आपसे कोई गलती हो जाती है और आपका ट्रेनर आपसे बुरे शब्दों में बात करता है तो उसे नज़रअंदाज कर दीजिए, क्योंकि यही चीज़ें आपको उस फील्ड में मास्टरी हासिल करवाएँगी। कई बार हम इस प्रोसेस में कुछ गलतियाँ कर बैठते हैं और हम अपने ट्रेनर या टीचर को इम्प्रेस करने के लिए हमारे मन में आने वाले सवालों को उनसे इसलिए नहीं पूछते कि वो क्या सोचेंगे, बल्कि राइटर का मानना है कि किसी भी टाइप के छोटे से छोटे क्वेश्चंस पर भी तुरंत एक्शन लिया जाना चाहिए। इनमें से इस बारे में तुरंत बात करनी चाहिए और तब तक बात करनी चाहिए जब तक इसका पूरा तरीके से सॉल्यूशन ना निकल आए। सीखने वाला, स्ट्रगल और प्रॉब्लम्स को फेस करने वाला इंसान ही मास्टरी पाने के लिए एलिजिबल है। जिसके अंदर ये क्वालिटी डेवलप नहीं है, वो success के टॉप लेवल तक नहीं पहुँच पाएगा। हमारा टारगेट एक बार डीपली पूरी नॉलेज गेन करने को लेकर होना चाहिए। इसके बाद हमें अपने आसपास जो भी लोग हमारी फील्ड के हैं, उनसे आगे निकलना हमारा एम होना चाहिए। जो इंसान एक एक टास्क पूरा करते हुए अपनी life में धीरे धीरे डेवलप करता है, एक ना एक दिन वो मास्टरी के लेवल तक ज़रूर पहुँच जाता है। टेक्निक ऑफ नॉलेज। दोस्तों, इंसान सिचुएशन का नौकर होता है। उसकी जैसी सिचुएशन होती है, वो वैसे ही फैसले लेता है। पूरी दुनिया में फाइव परसेंट लोग ही ऐसे होंगे जो अपनी सिचुएशन से हटकर कोई फैसला कर सकें। अदरवाइज कोई भी अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं जाना चाहता। ज़्यादातर लोग नहीं चाहते कि वो ऐसे फैसले लें जो उनकी सिचुएशंस इजाज़त नहीं देती, और यही कारण है कि आज भी 90% लोग गलत कामों में लगे हुए हैं। उनको जो करना चाहिए वो नहीं कर रहे हैं और जो नहीं करना चाहिए वो कर रहे हैं। यही वो कारण है कि इस दुनिया में बराबर के रिसोर्सेज होते हुए भी एक इंसान बहुत अधिक कामयाब हो जाता है और दूसरा आदमी वहाँ तक नहीं पहुँच पाता। अगर इस दुनिया में सभी इंसान अपनी हॉबीज के अकॉर्डिंग सही काम पकड़ें, यानी सही काम करें, तो काम कम नहीं होंगे, बल्कि इससे दुनिया और डेवलप हो जाएगी, दुनिया और प्रोग्रेस करेगी। क्योंकि जिस काम को गलत आदमी कर रहा है, ना तो वो इंसान खुश है और ना ही उस फील्ड का काम इतने अच्छे ढंग से हो पा रहा है जितने अच्छे ढंग से वो इंसान इस काम को कर सकता है जिसका उस काम के प्रति इंटरेस्ट हो।
दोस्तों, मास्टरी बुक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन अपनी इस बुक में आगे केमिस्ट्री के फेमस साइंटिस्ट माइकल फैराडे के एग्जाम्पल को लेकर नॉलेज और इंसान के बीच एक ऐसा डेरिवेशन बताते हैं जिसे जानकर आप हैरान रह जाएंगे। वो बताते हैं कि कोई ऐसा इंसान जिसे अपने एम का दूर दूर तक कोई ज्ञान नहीं था, कोई इल्म नहीं था, वो नहीं जानता कि उसे life में क्या करना है क्या नहीं करना, उसे भी उसका टारगेट किसी ना किसी मीडियम से जीवन में कभी ना कभी मिलता रहता है। बस ज़रूरत होती है उस टारगेट को ठीक तरह से समझ पाने की और उस पर ठीक तरह से काम कर पाने की। माइकल फैराडे एक गरीब फैमिली से आते थे। उनकी फैमिली के पास इतना भी पैसा नहीं था कि वो माइकल को एक अच्छी एजुकेशन दिला सकें। एजुकेशन दिलाने की बात तो दूर, उनकी सिचुएशन इतनी ख़राब थी कि उनके पिता उनके बारह साल का होने तक का इंतज़ार कर रहे थे कि कैसे भी माइकल जल्दी बारह साल का हो और उसको एक ठीक ठाक काम पर लगाया जा सके, जिससे परिवार की इनकम बढ़ सके। फैराडे के घर से थोड़ी दूर पर एक किताब की दुकान थी। वो वहां जाया करते थे और उस दुकान में रखी हुई सैकड़ों किताबें देखकर उनके मन में गजब का एक्साइटमेंट होता था, क्योंकि इससे पहले माइकल ने केवल एक ही बुक पढ़ी थी और वो थी बाइबल। माइकल का परिवार बहुत रिलीजियस था, इसलिए वो बाइबल से धीरे धीरे पढ़ना जान गया था। वो दुकान पर पहुंच जाता है और घंटों बैठकर किताबें पढ़ा करता। माइकल किताबों के अंदर नॉलेज का इतना डीप ओशन देखकर हमेशा हैरान हो जाते और कुछ ही समय में उन्होंने ये जान लिया कि किताबें उन्हें दुनिया की हर बात सिखा सकती हैं। रोज़ अपनी दुकान पर आते माइकल को और उनकी सिचुएशंस को देखकर शॉपकीपर ने उनको उसी दुकान पर बुक्स को बांटने का काम दे दिया और उनके इंटरेस्ट को देखकर खाली टाइम में बुक्स पढ़ने की इजाज़त भी दे दी। अब माइकल दिन भर के खाली समय में किताबें पढ़ा करते, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते। जब नई नई चीज़ों के बारे में पहली बार सुनते, पहली बार पढ़ते तो उन्हें बहुत खुशी होती थी। माइकल भी चाहते थे कि इन बुक्स में जिन ग्रेट इंसानों के बारे में बताया गया है, जिन्होंने कम रिसोर्सेज के होते हुए भी success हासिल की है, काश वो भी कुछ वैसा ही कर पाएं। लेकिन एक बुक बांटने वाले अप्रेंटिस का, जिसके पास ना तो रिसोर्सेज हैं ना ही पढ़ाई का कोई जरिया, ऐसे में किसी फील्ड में मास्टरी हासिल करना अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज वाला काम था। लेकिन कुछ टाइम के बाद उन्हें ऐसी किताब मिली जिसने उनकी life की राह ही बदल डाली।
उस बुक का नाम था इम्प्रूवमेंट ऑफ योर माइंड। उस बुक में बताया गया था कि कैसे कोई कॉमन इंसान भी अपनी फील्ड में success पा सकता है। उसमें साइंस के बारे में, मिस्टीरियस चीज़ों के बारे में बताया गया था और उस बुक के राइटर ने यह भी लिखा था कि सिर्फ पढ़कर कोई कुछ नहीं कर सकता, बल्कि ज़रूरी है पढ़ाई के साथ-साथ प्रैक्टिकल भी करें। दोस्तों, माइकल फैराडे जिस दुकान पर काम करते थे उसी के पीछे वाले कमरे में साइंस के छोटे-मोटे रिसर्च करने लगे। उन्होंने एक साल में इन्वेंशन पर एक बहुत बड़ा नोट्स तैयार किया, लेकिन बिना किसी डिग्री के, बिना किसी ट्रेनर के उनके वो नोट्स कौन मानता। इस समस्या से निकलने के लिए माइकल एक इंस्टीट्यूट में काम करने वाले क्लर्क से मिले, जो कि माइकल के इस काम से बहुत इम्प्रेस हुआ और उसने माइकल को उस समय के फेमस साइंटिस्ट डीवी की स्पीच का एक टिकट दिला दिया, जो कि उस समय जगह-जगह पॉपुलर शो हुआ करते थे। माइकल डीवी के नॉलेज से बहुत इम्प्रेस हुए और अपने मन में ये फैसला किया कि उसे डीवी के साथ काम करना है। फिर दोस्तों, कई तरह की प्रॉब्लम्स का सामना करते हुए माइकल को इन नोट्स के सहारे साइंटिस्ट डीवी के ऑफिस में नौकरी मिल गई। वो वहाँ केमिकल की खाली बोतलें धोने का काम करने लगे। डीवी और माइकल में एक सिमिलैरिटी थी, वो ये कि वो भी गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे और उनकी भी एजुकेशन इतनी अधिक नहीं हो पाई थी। डीवी के रिसर्च सेंटर में माइकल एक अप्रेंटिस के रूप में बहुत कुछ सीखने लगे। धीरे धीरे माइकल इतने काबिल हो गए कि तमाम ऐसी रिसर्च वो करते थे जो डीवी की सोच से भी परे थी। ये सब देखकर डीवी उन्हें अपने अंदर दबाने लगे। वो नहीं चाहते थे कि कोई उनसे आगे निकले। इस तरह काम करते हुए माइकल और डीवी के रिश्ते शुरुआत में तो सही रहे, लेकिन आखिर तक आते आते बिगड़ने लगे। जब माइकल कोई अच्छा रिसर्च करते थे तो डीवी चाहते थे कि इसका क्रेडिट उनको मिले, लेकिन सात सालों की हार्ड अप्रेंटिसशिप के बाद माइकल फैराडे के अंदर गजब का टैलेंट डेवलप हुआ, जिसके थ्रू फैराडे ने इलेक्ट्रिसिटी में मैग्नेटिक इफेक्ट के बारे में बताया, जिसका दुनिया में पहले किसी को कोई इल्म नहीं था। माइकल की इस छोटी सी स्टोरी के मीडियम से ऑथर एक साथ में कई कई बातें बताना चाहते हैं। वो बताते हैं कि अगर आपका एम सही है तो आप किसी न किसी मीडियम से रास्ता खोज ही लेंगे, क्योंकि सही एम और सही काम दिमाग के उस सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाता है जो आपको हमेशा अपने टारगेट को अचीव करने के लिए इनपुट देता रहता है। अब माइकल फैराडे को ही देख लीजिए, वो छोटे से परिवार से निकलकर एक महान वैज्ञानिक के पास अच्छी अप्रेंटिसशिप लेना और उस विषय में मास्टरी हासिल करना, ये सब इतना आसान नहीं था, लेकिन उनका टारगेट उनके लिए नए-नए रास्ते खोलता गया।
उनकी इंस्टीट्यूट के क्लर्क से मुलाकात होना, साइंटिस्ट डीवी की स्पीच और उनके साथ काम करने का मौका मिलना, ये सब एक ऐसी मिस्ट्री को डिनोट करता है कि जैसे कोई एक्सटर्नल पावर आपको आपके अपने सही टारगेट तक पहुँचाने में आपकी हेल्प करती है। रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं कि एक अच्छा ट्रेनर उस पारस स्टोन के जैसा होता है जिसमें लोहे को भी सोना बनाने की क्वालिटी होती है। इसलिए समय समय पर अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग नए नए ट्रेनर्स और टीचर्स की खोज करना और उनसे जितना पॉसिबल हो सके नॉलेज लेते रहना मास्टरी हासिल करने का एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। हाँ, कई बार कोई टीचर या ट्रेनर साइंटिस्ट डीवी के जैसा भी मिल सकता है जिसके पास नॉलेज तो काफ़ी होती है, लेकिन शायद वो आपको बहुत आगे बढ़ता हुआ ना देख पाए। रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग ऐसे ट्रेनर से पूरी नॉलेज पा लेने के बाद अलग हो जाना ही आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि आगे की जिन सालों में आपको मास्टर बनना है, अगर आप उसी इंसान के अंडर में काम करते रहे जो आपको अपने नीचे दबाकर रखना चाहता है, तो शायद आप कभी भी मास्टरी हासिल नहीं कर पाएँ। इसलिए नॉलेज की ये टेक्निक हर उस इंसान के बहुत काम की है जो अपने फील्ड में मास्टरी हासिल करना चाहता है। जैसे वो हैं। दोस्तों, ह्यूमन अपनी सोसाइटी से जुड़ा हुआ है। अगर किसी इंसान से ये कह दिया जाए कि उसे अपनी पूरी life ऐसे प्लेस पर बितानी है जहाँ कोई दूसरा इंसान नहीं होगा, तो उस आदमी के जीवन जीने की डिजायर्स बहुत जल्दी खत्म हो जाएँगी। दुनिया की सारी success इंसानों के लिए होती है और सभी success का जश्न इंसानों के ही बीच में होता है। हमारी हर success में भी कहीं ना कहीं किसी आदमी या किसी औरत का हाथ होता है। success पाने के लिए हम जिस रास्ते पर चलते हैं वो भी इंसानों के ही बीच है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि सफलता पाने के लिए इंसान बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें हमारा लक्ष्य पाने के लिए बहुत सारे रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है। आदमी भी इन्हीं में से एक है। दोस्तों, किसी भी इंसान को देखकर हमारा माइंड तुरंत उसके बारे में तरह तरह के इंस्ट्रक्शंस देने लगता है। हम अपने इमोशंस में बहकर ज़्यादातर लोगों को सही तरीके से पहचान नहीं पाते। आपने अक्सर लोगों को कहते हुए देखा होगा कि हमने उसे पहचानने में गलती कर दी। ये गलतियाँ कोई एक दो से नहीं, बल्कि लगभग सबसे होती हैं। ऑथर रॉबर्ट ग्रीन बताते हैं कि life में success पाने के लिए इंसानों की सही पहचान बहुत ज़रूरी है। जिसने अपनी life में इंसानों को ठीक तरह से पहचानने का हुनर सीख लिया, वो अपनी life में success के दरवाजे तक बहुत जल्दी पहुंचेगा। रॉबर्ट ग्रीन का मानना है, हम अक्सर अपने साथ के लोगों को पहचानने में गलती कर देते हैं। हम गलत लोगों को सही और सही लोगों को गलत मान लेते हैं, जिससे हमें आगे बहुत परेशानी होती है। जरा सोचिए, हमारे आसपास परिवार के लोग, रिश्तेदार, दोस्त, करियर में साथ रहने वाले लोग, जिनके साथ बहुत वक्त बिताते हैं, अगर हम उनके नेचर को सही वक्त पर अच्छी तरह पहचान लें कि उन्हें क्या पसंद है, क्या नापसंद है, तो हम कितना आगे जा सकते हैं। ये बात केवल करियर की गाइडलाइंस के लिए नहीं है, बल्कि रिश्ते संभालने में भी ये चीज़ें आपके बहुत काम आएँगी। अगर आप अपने रिलेशंस में या वर्क प्लेस पर अपने सीनियर्स के नेचर को जान लेंगे तो ये बात श्योर है कि आप उसके कहने से पहले ही वो काम कर देंगे जो वो चाहता होगा। एक बार सोच कर देखिए, इससे आपकी पूरी life पर कितना पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा। रॉबर्ट ग्रीन इस चैप्टर में फेमस राइटर, आर्टिस्ट और साइंटिस्ट बेंजामिन फ्रैंकलिन का एग्जाम्पल देते हैं। बेंजामिन फ्रैंकलिन को यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का फाउंडर फादर भी कहा जाता है। ऑथर बेंजामिन फ्रैंकलिन के बारे में बताते हैं कि बेंजामिन जब छोटे थे तो वो राइटर बनना चाहते थे, लेकिन वो जिस फैमिली से आते थे उनकी सिचुएशन उन्हें राइटर बनने की फ्रीडम नहीं देती थी। जब वो धीरे-धीरे बड़े हो रहे थे तो उनके साथ बड़ी हो रही थी परिवार चलाने की जिम्मेदारियां, जो कि लगभग हर मिडिल क्लास फैमिली में सबके साथ होती थीं। बेंजामिन ने समय रहते अपनी जिम्मेदारियों को समझा और अपने बड़े भाई की प्रिंटिंग प्रेस की दुकान पर नौकरी करने लगे। लेकिन उनका एम उनकी नज़रों से दूर नहीं था। उनकी सोच में एक राइटर ने जन्म ले लिया था, जिसे सिर्फ ज़रूरत थी तो एक अच्छे प्लेटफॉर्म की। कहते हैं कि अगर आदमी का एम बड़ा है तो वो परेशानियों में भी सॉल्यूशन ढूंढ ही लेता है। यही कुछ हुआ बेंजामिन के साथ। बेंजामिन जिस प्रिंटिंग प्रेस पर नौकरी करते थे, वहां उस समय के तमाम सारे राइटर्स की किताबें प्रिंट होने के लिए आया करती थीं, क्योंकि एक अच्छा राइटर बनने के लिए एक अच्छा रीडर बनना पड़ता है। इसलिए बेंजामिन ने इसे एक मौका बनाया और जो भी किताब उनकी प्रेस पर आई वो समय निकाल कर उसे ज़रूर पढ़ा। इस तरह से उनका writing का वर्क अच्छी तरह चलता रहा। इसी प्रिंटिंग प्रेस से समय-समय पर न्यूज़पेपर्स तथा मैगजीन्स निकलती रहती थीं, जिसमें उस समय के अच्छे-अच्छे राइटर्स के लेख निकलते रहते थे। एक बार बेंजामिन ने अपने भाई से रिक्वेस्ट की कि उनके भी किसी आर्टिकल को वो किसी न्यूज़पेपर में जगह दे दें, लेकिन उनके भाई ने इसके लिए उन्हें साफ मना कर दिया और साथ में अच्छा काम करने की हिदायत भी दी। इस बात ने बेंजामिन को बहुत निराश किया। शायद वो अपने भाई को समझने में भूल कर बैठे थे। वो सिर्फ एक अच्छा बिजनेसमैन था, ना कि एक अच्छा भाई, क्योंकि उसे अपने बिजनेस के आगे अपने भाई के सपनों की कोई रिस्पेक्ट ही नहीं थी। बेंजामिन के माइंड में एक आइडिया आया और उन्होंने अपनी ही प्रिंटिंग प्रेस पर एक इस तरह का लेख डाक द्वारा भेजा जिसमें उसके भाई को इंटरेस्ट था। इस पत्र पर बेंजामिन ने अपना नाम छिपा लिया।
यह आर्टिकल उसके भाई को बहुत पसंद आया और उसने अपने न्यूज़पेपर में प्रिंट किया और उसी न्यूज़पेपर में नीचे ये भी लिखा कि जिसने भी ये लेख भेजा है, कृपया वो इसे भेजता रहे। अब बेंजामिन चोरी से लेख भेजने लगे और उनका भाई उन्हें बिना जाने ही प्रिंट करता रहा। लेकिन एक दिन बेंजामिन ने अपने वाहवाही करवाने के लिए अपने भाई को सब कुछ सच सच बता दिया कि ये आर्टिकल वही भेज रहे थे। ये सुनकर उनके भाई को बहुत गुस्सा आया और बेंजामिन को उन्होंने बहुत भला बुरा कहा। अगले दिन उन्होंने वो कॉलम ही खत्म कर दिया जहाँ बेंजामिन का आर्टिकल प्रिंट होता था। अब उस प्रिंटिंग प्रेस में बेंजामिन फ्रैंकलिन का काम करना बहुत मुश्किल हो गया था। उनका भाई उनकी समय समय पर डिसरेस्पेक्ट करता रहता था। वो उनके कामों में तरह तरह की गलतियाँ ढूंढता रहता था। धीरे धीरे बहुत परेशान होकर बेंजामिन ने वो नौकरी छोड़ने का फैसला ले लिया। सत्रह साल की उम्र में बेंजामिन फ्रैंकलिन अपने भाई और पूरी फैमिली को छोड़कर एक दूसरे सिटी में रहने चले गए। इतनी कम एज और जेब में कोई पैसा ना हो, ऐसे में बेंजामिन फ्रैंकलिन को बहुत स्ट्रगल करना पड़ा। लेकिन उनके पास प्रिंटिंग प्रेस में काम करने का छह सात साल का एक्सपीरियंस जो था, जिसकी वजह से उनको जल्द ही उसी शहर की एक प्रिंटिंग प्रेस में नौकरी मिल गई। बेंजामिन फ्रैंकलिन जिस जगह पर रहने गए थे, वो उनके सिटी के रिस्पेक्ट में काफ़ी छोटा था। इसलिए उनकी लिखने के टैलेंट को चलते, इसलिए उनके लिखने के टैलेंट के चलते उनका परिचय उस सिटी के बड़े बड़े लोगों से बहुत जल्दी हो गया। यहाँ तक कि उस शहर का गवर्नर भी बेंजामिन फ्रैंकलिन से अच्छी तरह परिचित हो गया था। सिटी का गवर्नर ये चाहता था कि उसका शहर लिटरेचर में और अच्छा हो जाए। इसीलिए उसने बेंजामिन फ्रैंकलिन को एडवाइस दी कि वो उसके सिटी में एक नई प्रिंटिंग प्रेस की दुकान खोले, क्योंकि उस समय उस शहर में केवल दो ही प्रिंटिंग प्रेस की दुकान थी। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने अब नई प्रिंटिंग प्रेस की दुकान खोलने का फैसला ले लिया। प्रिंटिंग प्रेस में मशीनें लंदन से आने वाली थी, इसलिए गवर्नर ने बेंजामिन से खुद लंदन जाने को कहा और ये भी कहा कि मशीनें खरीदने के लिए पैसे उन्हें उधार के रूप में लंदन में मिल जाएँगे। बेंजामिन को अपने लक पर बिलीव नहीं हो रहा था। वो खुशी से इतने पागल हो गए कि बिना दुकान के उद्घाटन के ही उन्होंने अपनी अच्छी खासी नौकरी छोड़ दी। बेंजामिन जब लंदन पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ कोई इसका हाल लेने वाला ही नहीं है। अब वो लंदन के गवर्नर से कांटेक्ट करते हैं और अपनी पूरी स्टोरी बताते हैं। गवर्नर के पास उनको ये बात पता चलती है कि जिस सिटी से वो आए हैं, उनका गवर्नर बहुत ज़्यादा बातूनी है। वो सिर्फ़ बातें ही करता है, उनके पास पैसों के नाम पर कुछ भी नहीं है। ये सब जानकर बेंजामिन परेशान नहीं हुए, लेकिन अपने बारे में सोचा कि वो अपनी life में कितनी बड़ी गलती कर रहे थे।
वो लोगों को जगह जगह पहचानने में भूल कर रहे थे, इसलिए उनको तरह तरह की प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही थी। अब उन्होंने लोगों को देखने का अपना स्टाइल बदल दिया। वो बहुत जल्दी किसी के इमोशन में नहीं बहते थे। लंदन में कुछ दिन की नौकरी के बाद जब दोबारा अपने घर वापस गए तो पुरानी नौकरी के बॉस ने उनको एक बहुत अच्छी पोस्ट और अच्छी सैलरी वाली नौकरी दी। लेकिन बेंजामिन को एहसास हो गया था कि कहीं ना कहीं दाल में कुछ काला है, क्योंकि अब वो भावनाओं में नहीं बहने वाले। उनको अपने बॉस के इरादों का पता चल गया। उनका बॉस चाहता था कि बेंजामिन जो जो लंदन से सीख कर आए हैं, वो सब उनके स्टाफ को सिखा दें। जिस दिन ये ट्रेनिंग पूरी हो जाएगी, उसी दिन बेंजामिन को नौकरी से निकाल देंगे। बेंजामिन फ्रैंकलिन इस बार फीलिंग्स में नहीं बहे। अपनी नई प्रिंटिंग प्रेस की दुकान पर आगे वो success हो गए। लोगों को पहचानने वाले इस हुनर को पाकर बेंजामिन फ्रैंकलिन की पूरी life बदल गई। उन्हें समय समय पर अपने देश की गवर्नमेंट के साथ बड़ी बड़ी पोस्ट पर काम करने का चांस भी मिलता रहा। दोस्तों, हमने इस चैप्टर में सीखा कि अगर हम अपने इमोशंस पर काबू नहीं रखेंगे, हम अपने आइडियाज टाइम से पहले सबको बताते फिरेंगे, तो हमें भी बेंजामिन फ्रैंकलिन जैसा ही स्ट्रगल करना पड़ेगा, जो कि success पाने के लिए बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। जिस तरह से उनको अपने भाई की प्रिंटिंग प्रेस से नौकरी गंवानी पड़ी, गवर्नर का धोखा मिला, उसी तरह हमें भी अपने करियर फील्ड में तमाम तरीके की कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। बेंजामिन फ्रैंकलिन की छोटी सी कहानी से ऑथर रॉबर्ट ग्रीन हमें ये बताना चाहते हैं कि life में हमें अगर सफल होना है तो लोगों को सही तरीके से पहचानना होगा और अपने इमोशंस पर काबू रखना होगा। की ऑफ मास्टरी। दोस्तों, दुनिया में हर इंसान अपने घर से कामयाब होने के लिए ही निकलता है। हर इंसान का कोई ना कोई एम होता है। कोई बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाहता है तो कोई बड़ी पोस्ट पाना चाहता है, कोई साइंस में नए एक्सपेरिमेंट करना चाहता है तो कोई म्यूजिक के सेक्टर में म्यूजिशियन बनना चाहता है। लेकिन अफसोस है कि दुनिया में हर आदमी को अपनी डिज़ायर के अकॉर्डिंग सब कुछ नहीं मिल पाता। जब किसी इंसान के अंदर अपने करियर में success पाने की एक्साइटमेंट जगती है तो उस समय सब कुछ ठीक ठाक होता है, लेकिन केवल success पाने की डिज़ायर हो जाने से कुछ नहीं होता। जिस तरह छोटे प्लांट को ज़मीन में लगा दें और उसके बाद टाइम टू टाइम उसे पानी और अदर केमिकल्स ना दें तो उसकी life में ग्रोथ का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। ठीक इसी तरह अगर हमारे मन में किसी भी फील्ड में success पाने की डिज़ायर है तो जब तक हम उस पर मेहनत नहीं करेंगे तो वो डिज़ायर सिर्फ एक बार रह जाएगी और हम उस फील्ड में मास्टरी तक कभी नहीं पहुंच पाएंगे। दोस्तों, बुक के इस चैप्टर में ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि हम हैबिचुअल एनिमल हैं। हमारे माइंड का स्ट्रक्चर इस प्रकार से बना हुआ है कि वो हमेशा बने बनाए रास्तों पर ही चलने में ज़्यादा बिलीव रखता है।
जब तक हम उसको सही इंस्ट्रक्शंस ना दें। हमारा दिमाग एक बार जो मान लेता है ना, फिर वो तब तक उसी चीज़ को दोहराता रहता है जब तक कि कोई सॉलिड रीज़न उस चीज़ को ना बदल दे। जैसे एक छोटा बच्चा अपने पिता को तब तक दुनिया का सबसे ग्रेट मैन समझता है जब तक उसे और दुनिया के लोगों के बारे में ज्ञान नहीं होता। दोस्तों, ठीक इसी तरह जब हम अपने करियर सेक्टर में कोई काम कर रहे होते हैं तो हमें वही सही लगता है जो हम कर रहे होते हैं। हमारा माइंड नहीं चाहता कि हम उन पर नई रिसर्च करें, नई इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें। राइटर के अकॉर्डिंग ये एक मेंटली लेजीनेस है जो लगभग सभी के अंदर पाई जाती है। अगर आप अपनी फील्ड में कुछ अलग या बेटर करना चाहते हैं तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने इन पॉइंट्स पर ध्यान दे दिया तो आप भीड़ में चलते हुए हर उस आदमी से अलग हो जाएँगे जो आपकी फील्ड में अच्छा तो करना चाहता है लेकिन इन बातों पर ध्यान ही नहीं देता। आपने कई बार लोगों के मुंह से ये सुना होगा कि हमेशा एक टारगेट की तरफ ध्यान देना चाहिए, तभी सफलता मिलेगी। कुछ हद तक शायद ये सही भी हो, लेकिन बुक के ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि किसी भी इंसान के माइंड को मल्टी डायमेंशनल होना चाहिए। इंसान को अपने दिमाग के स्ट्रक्चर को इस तरह बनाना चाहिए कि वो एक काम करते हुए भी दूसरा काम आसानी के साथ पूरा कर सके। वो अपने करियर में आने वाली प्रॉब्लम्स पर फोकस्ड ना रहकर अलग-अलग तरह से सोचने वाला होना चाहिए। मान लीजिए आप घर से ऑफिस के लिए निकलते हैं और गलती से गाड़ी की चाबी आप कहीं रख देते हैं, पर आपको ध्यान नहीं रहता। अब आप देखेंगे कि आप जहां अक्सर गाड़ी की चाबी रखते थे उसी जगह पर कम से कम 10-5 बार आप जाएंगे, जबकि आप खुद ये बात जानते हैं कि आप वहां अच्छी तरह से चेक कर चुके हैं, वहां चाबी नहीं है। इस एग्जाम्पल से हमें ये पता चलता है कि फोकस्ड आदमी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन में पीछे रह जाता है। वहीं मल्टी डायमेंशनल आदमी जो एक काम करते हुए भी दूसरे काम के बारे में सोच सकता है, कर सकता है, तो वो बहुत आगे निकल जाता है। तो दोस्तों, हमने पिछले चैप्टर में एग्जाम्पल के रूप में बेंजामिन फ्रैंकलिन के बारे में जाना। हमने देखा कि कैसे बेंजामिन एक राइटर से एक अच्छे साइंटिस्ट, एक अच्छे आर्टिस्ट और एक अच्छे लीडर सब कुछ बन गए। रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि हमें एक समय में एक ही स्किल सीखना चाहिए, लेकिन एक स्किल सीख लेने के बाद हमें अपने माइंड को उसी पर फोकस रहने की बजाय कुछ हटकर भी सीखना चाहिए। अक्सर किसी काम पर फोकस कर लेने वाले इंसान को दुनिया में होशियार समझने की गलती कर ली जाती है, लेकिन रियलिटी कुछ और ही है। दुनिया में जितने भी इन्वेंशंस हुए हैं, जितने भी रिसर्चेज हुई हैं, उनमें से ज़्यादातर रिसर्चेज उस समय हुई जब रिसर्च करने वाला या तो कोई जोक सुना रहा था या हँसी मजाक कर रहा था या किसी ट्रेन या बस में ट्रैवल कर रहा था। बहुत सीरियस रहकर एक ही सब्जेक्ट पर फोकस्ड होकर प्रॉब्लम्स उतनी जल्दी नहीं सुलझती हैं जितनी जल्दी एक मल्टी डायमेंशनल टैलेंट रखने वाला आदमी सुलझा सकता है। दोस्तों, चैप्टर में आगे रॉबर्ट ग्रीन बताते हैं कि कैसे कोई व्यक्ति अपने दिमाग को मल्टी डायमेंशनल बना सकता है। यहाँ उन्होंने कुछ तरीके बताए हैं जिन पर ठीक से सोचने के बाद हम अपने माइंड को फोकस से मल्टी डायमेंशनल मोड में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिसका हमारी life में बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। नंबर एक, सही काम चुनें। life में success पाना स्विमिंग की तरह है। जब हम खुद अपनी स्विमिंग के अपोजिट चल रहे हों, तब आगे बढ़ना मुश्किल हो जाता है। राइटर का मानना है कि अगर हम किसी ऐसे काम को करते हैं जिसमें हमारा इंटरेस्ट हो और वो अच्छा भी हो, तो उसमें प्रॉब्लम्स कम आती हैं। जहाँ पर प्रॉब्लम्स कम आती हैं, वहाँ पर फोकस्ड होने की कोई मजबूरी नहीं होती। वहाँ हम अपना काम ज़्यादा खुशी के साथ और अधिक मेंटली फ्रीडम के साथ करते हैं। जबकि ठीक इसके अपोजिट, जब हम किसी ऐसे काम को करते हैं जिसमें ना तो हमारा इंटरेस्ट हो और ना ही वो काम हमें अच्छा लगे, तो फिर उस काम में प्रॉब्लम्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसे समय में जब हमारे वर्क प्लेस में ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं, तो जाहिर सी बात है आदमी को फोकस्ड होना पड़ता है। इसलिए एक मल्टी डायमेंशनल दिमाग पाने के लिए एक अच्छे और सही काम को चुनना बहुत ज़रूरी है। नंबर टू, अपने माइंड को ओपन रखें। अपने वर्क प्लेस पर success के हाईएस्ट लेवल पर पहुँचने के लिए ये ज़रूरी है कि हम अपना माइंड ओपन रखें। हमें केवल उस वर्क के बारे में डीप नॉलेज नहीं होनी चाहिए जो वर्क हम कर रहे हैं, बल्कि उसके साथ साथ काम करने वाले सीनियर्स और बहुत सारी सिचुएशंस को देखना चाहिए। इससे हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, हमारे अंदर अपने आसपास के लोगों को भी साथ लेकर चलने की एबिलिटी डेवलप हो जाती है, जो कि success के लिए बहुत ज़रूरी है। हम खुले दिमाग से जिस फ्रीडम के साथ काम कर सकते हैं, वैसा काम एक फोकस्ड दिमाग वाला कभी नहीं कर सकता। इसलिए हमेशा अपने माइंड को सिचुएशंस के अकॉर्डिंग ओपन रखने का ट्राई करें। नंबर तीन, इंटरनल नॉलेज गेन करना। दोस्तों, आपने अपने आसपास दिमागी रूप से कमज़ोर लोगों को ज़रूर देखा होगा। कहने को तो ये लोग दिमागी रूप से कमज़ोर होते हैं, लेकिन दिमाग के साथ साथ इनके शरीर का मेंटेनेंस, इनकी चाल चलन, इनका रहन सहन सब कुछ बेढंग का हो जाता है, क्योंकि हमारे शरीर का प्रत्येक भाग दिमाग द्वारा ही सही तरह से काम करता है। इसीलिए रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि हमें हमारी डेली नीड्स के कामों के साथ साथ हमें अपने दिमाग को भी एक पीसफुल एनवायरनमेंट देना चाहिए।
जिससे ये एनर्जिकल फील कर सके और इनोवेशन की पॉसिबिलिटी बढ़ जाए। जब हम अपने माइंड को एक पीसफुल एनवायरनमेंट देते हैं तो हमारे इंटरनल नॉलेज की बढ़ने की संभावना भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। हम किसी भी थॉट को ज़्यादा शांति के साथ सोच सकते हैं और किसी भी समस्या को आराम से हल कर सकते हैं। इंटरनल नॉलेज गेन करने के लिए अपने माइंड को ऐसी सिचुएशंस में रखें जहां उसे फ्रेशनेस का एक्सपीरियंस होता हो। इसके लिए अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग हम बहुत सारे काम कर सकते हैं, जैसे किसी को म्यूज़िक सुनना पसंद है तो वो समय समय पर म्यूज़िक सुनता रहे। कोई नेचर ब्यूटी वाली जगहों पर घूमना पसंद करता है तो वो खाली समय में वहीं घूम सकता है। इस तरह हम यहाँ दिए गए तरीकों से अपने माइंड को एक बोरिंग फोकस्ड Mindset से एक मल्टी डायमेंशनल माइंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिससे हमें अपनी life जीने में और ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा और अपने वर्क प्लेस पर और अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे। हम अपने सेक्टर में आने वाली प्रॉब्लम्स को अलग अलग तरीके से देखने में केपेबल हो जाएंगे, जिससे उनके सॉल्यूशंस की पॉसिबिलिटी और ज़्यादा हो जाएगी। अपने Mindset को चेंज करने की ये क्वालिटी किसी भी फ्रेशर को मास्टरी तक ले जा सकती है। सोशल इंटेलिजेंस। दोस्तों, किसी भी फील्ड में मास्टरी हासिल करने के लिए आपके अंदर ये कुछ क्वालिटी होना ज़रूरी है। नंबर एक, एक्साइटमेंट। दोस्तों, अगर हम किसी काम को करने बैठते हैं, हम लेजीनेस से घिर जाते हैं, तो इसका मतलब ये है या तो उस समय काम करने की मेंटली सिचुएशन वैसी नहीं है, या तो उस काम में हमारा इंटरेस्ट नहीं है। ये दोनों ही बातें हमारे काम को, हमारे वर्क को ख़राब करती हैं। इसलिए इस बुक के राइटर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि हम जो भी काम करें उसके लिए एक हेल्दी मानसिक एनवायरनमेंट बनाएं तो सही रहेगा और उसके प्रति एक्साइटमेंट रखें। जिस काम के प्रति हमारी लगन और एक्साइटमेंट होता है, उसी काम के जरिए हम सफल हो सकते हैं। नंबर टू, जेलेसी की भावना छोड़ें। दोस्तों, जब हम किसी फील्ड में अपना करियर स्टार्ट करते हैं तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग हमें मिलते हैं। कई बार कुछ लोग हमारे ही साथ उस फील्ड में काम स्टार्ट करते हैं, लेकिन देखते ही देखते वो ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाते हैं और हम उतना नहीं हो पाते हैं। ऐसे समय में हमारे मन की होपलेस थॉट उसके अगेंस्ट जेलेसी का रूप ले लेती है। शायद आप इसके डेंजरस आउटपुट को नहीं जानते हैं, लेकिन दूसरों को सक्सेसफुल होता देखकर जेलेसी का ये अवगुण हमारी सफलता के रास्ते में भी बहुत बड़ी बाधा बनता है। इससे हम अपने एम से भटक जाते हैं और उसे सफल आदमी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक भला बुरा सोचने में लगा देते हैं। जबकि ऑथर का मानना है कि हमें ऐसे समय में अपनी कंपेयर किसी से नहीं करनी चाहिए।
एक ही फील्ड में काम करने वाले सभी लोगों के पास अलग अलग विजडम होता है। सभी लोगों के पास अलग अलग रिसोर्सेज होते हैं। सभी लोगों के पास अलग अलग साधन होते हैं। इसलिए हो सकता है आपके पास कोई ऐसी एक्सटर्नल चीज़ की कमी हो जो उनके पास मौजूद है। इसलिए हमें अपनी काबिलियत और टैलेंट पर शक नहीं करना चाहिए, बल्कि जलने की जगह हमें उनसे इंस्पायर होना चाहिए, उनसे इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। जिस दिन आप अपने साथियों से इंस्पिरेशन लेने लग गए ना तो उसी दिन आप अपने आप को उन्हीं सक्सेसफुल लोगों की लाइन में देखना शुरू कर देंगे। नंबर तीन, एक समय में एक ही स्किल सीखें। दोस्तों, हमें अपने ध्यान से ये बात बिल्कुल निकाल देनी चाहिए कि हम एक ही समय में कई सारे स्किल्स को सीख सकते हैं। इसलिए हमें एक समय में केवल एक ही स्किल पर ध्यान देना चाहिए और उसी में मास्टरी हासिल करनी चाहिए। नंबर चार, एक्सेप्ट रिजिडिटी। दोस्तों, राइटर रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग दुनिया पहले से ज़्यादा हार्ड होती जा रही है। नए नए प्रिंसिपल, अपनी तारीफ सुनने की हैबिट और टाइम मैनेजमेंट की वजह से हमें अपने वर्क प्लेस में बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। ऐसे समय में कई बार हम ऐसा रूटीन बनाने की कोशिश करते हैं जिससे लगे कि सारी सिचुएशंस हमारे कंट्रोल में है। रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग ये इसलिए होता है क्योंकि हम लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींचना चाहते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं चलती। इसलिए दोस्तों, जो भी success के हाईएस्ट लेवल तक पहुंचना चाहता है उसे दुनिया की इस हार्डनेस का सामना तो करना ही पड़ेगा। हमें अपने वर्क प्लेस में आने वाली सारी प्रॉब्लम्स को एक्सेप्ट करना चाहिए और उनका सम्मान करना चाहिए। नंबर पाँच, दूसरों को भी सुनना सीखें। दोस्तों, अक्सर लोग अपने काम में अपने स्किल्स के बारे में इतना उलझ जाते हैं कि वो हमेशा वही बातें किया करते हैं। वो दूसरों से मिलते समय सिर्फ अपनी बातें करते हैं। अपनी बातें करने में वो इतना अधिक डूब जाते हैं कि वो सामने वाले को मौका ही नहीं देते। ऐसे लोगों के लिए रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि किसी भी फील्ड में मास्टर बनना बहुत चैलेंजेबल है। राइटर के अकॉर्डिंग जब हम किसी से भी बात करते हैं ना, तो हमको अपनी बातें करने के साथ-साथ उनकी बातें भी सुनने की आदत डालनी चाहिए। इससे वो आपको अपनी बातें बताने में इंटरेस्ट लेंगे और आपसे कनेक्टेड रहेंगे। नंबर छः, डरना बंद करें। दोस्तों, अक्सर कोई इंसान जब बहुत अधिक गुस्सा करता है तो इसका मतलब ये है उसके अंदर कोई हिडन फेयर बैठा हुआ है। इसलिए रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं, अपनी वर्क प्लेस पर डर को बाय बाय कहना सीखें। इससे हमारे मन में और अधिक कॉन्फिडेंस आता है और हम चीज़ों को और अच्छे तरीके से कर पाते हैं। डर की वजह से कई बार हमसे वो गलतियां हो जाती हैं जो हम बिल्कुल भी अपने वर्क प्लेस पर नहीं करना चाहेंगे। इसलिए मास्टरी की राह पर चलने वाले हर व्यक्ति को सबसे पहले अपने अंदर का डर खत्म करना चाहिए।
नंबर सात, फाइंड अ मेंटर। दोस्तों, कम समय में किसी व्यक्ति की सक्सेसफुल life तभी बन सकती है जब उसके पास कोई अच्छा मेंटर होगा। life में हमेशा एक जैसे मोमेंट नहीं रहते हैं। जब हम किसी फील्ड में काम करना शुरू करते हैं तो उसमें तरह तरह की मुश्किलों का सामना हमें करना पड़ता है। हम बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स रोज़ अपने वर्क प्लेस में देखते हैं जिनके बारे में पहले से हमें कोई जानकारी ही नहीं होती है। कभी-कभी ये छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हम अपना काम छोड़ने पर मजबूर हो जाते हैं। हम हार मान लेते हैं कि हम इस काम को करने के लिए नहीं बने हैं। लेकिन दोस्तों, रियलिटी ये नहीं है। हर आदमी हर काम करने के लिए भले ही ना बना हो, लेकिन हर आदमी किसी ना किसी एक काम को करने के लिए तो ज़रूर बना है। इसीलिए अपने काम में आने वाली कठिनाइयों के बारे में अपने आप को गाली मत दीजिए, अपने आप को दोषी मत ठहराइए। हो सकता है आपके साथ ये सब इसलिए हो रहा हो क्योंकि आपको एक सही मेंटर अपने वर्क प्लेस पर नहीं मिला। एक सही मेंटर आपकी फील्ड में आने वाली हर समस्या से पहले ही आपका सामना करा देता है, जिससे आप एक्टिव हो जाते हैं और जिस काम को करने के लिए आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं, बहुत सारा टाइम स्पेंड करना पड़ता है, तब जाकर वो डिसिप्लिन आप सीख पाते हैं। वो सब आप केवल एक मेंटर की प्रेजेंटेशन से ही सीख लेते हैं। अगर आप क्रिकेट देखते होंगे तो आपने देखा होगा कि हर टीम के पास अपना एक अलग कोच होता है। यहाँ तक कि कई बार प्लेयर्स के भी पर्सनल कोच होते हैं। टीम का कोच एक अच्छा खिलाड़ी हो ये ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन डिसिप्लिन बनाने में कोच का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। वो प्लेयर्स को सुबह सर्टेन टाइम पर बुलाता है, नए-नए खेल के तरीकों के बारे में बताता है। ये प्रोसेस सालों साल चलता है, जिससे ये सब खिलाड़ियों के सबकॉन्शियस माइंड पर बैठ जाता है। धीरे-धीरे मेहनत और प्रैक्टिस से प्लेयर अपनी-अपनी फील्ड में मास्टरी हासिल कर लेते हैं। दोस्तों, बचपन से लेकर हम जब तक एजुकेशन लेते हैं तब तक टीचर के रूप में हमें मेंटर मिलते जाते हैं। ज़रा सोचिए, अगर आपको बचपन में टीचर ना मिले होते और आपसे कह दिया जाता कि आपको अपने आप ही सब कुछ पढ़ना है, सब कुछ सीखना है, तो क्या ये पॉसिबल होता? बिना टीचर के आप किताब पढ़ना भी सालों में सीख पाते। इसीलिए आपको अपनी फील्ड के बहुत सारे कमियों को जानने के लिए एक मेंटर ही आपकी अच्छे से हेल्प कर सकता है।
दोस्तों, अगर आपको किसी भी फील्ड में मास्टरी हासिल करनी है तो ये ज़रूरी है कि आप एक अच्छा मेंटर सबसे पहले चुनें। मेंटर के पास उस फील्ड में काम करने का कई सालों का तजर्बा होता है। वो उस फील्ड के जो जो प्रिंसिपल जानता है, जो जो चीज़ें जानता है, वो सब जानने के लिए आपको सालों साल लग जाएँगे अगर आप अपने आप से वो सब जानने के लिए निकल पड़ते हैं तो। अपनी लाइफ में, अपनी फील्ड में आपके मेंटर ने जो भी गलतियाँ की होती हैं ना, वो आपको उनसे बचाने का पूरा प्रयास करता है। दोस्तों, ऑथर रॉबर्ट ग्रीन अपनी इस बुक में वर्ल्ड विनर अलेक्जेंडर के बारे में बताते हैं। अलेक्जेंडर ग्रीस में जन्मा एक ऐसा यंग मैन था जिसने बहुत कम एज में ही दुनिया जीत लेने का सपना देख लिया था। उसके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज तो नहीं थे, उसके पास पर्याप्त जानकारी भी नहीं थी। जिस समय पूरे वर्ल्ड पर विक्ट्री कर रहा था, उस समय इस अर्थ पर कौन सा कंट्री कहाँ है ऐसी कोई जानकारी नहीं थी उसके पास। लेकिन वो अपना सपना साकार करने के लिए बड़ा बेचैन था। उसने अपने सपनों को अपने जीवन का मेन एम बना लिया। उसने बहुत कम समय में दुनिया भर में अपनी विक्ट्री हासिल की। अलेक्जेंडर के मेंटर का नाम एरिस्टोटल था, जिसने अलेक्जेंडर को बहुत कम एज में ही वर्ल्ड विक्ट्री करने के लिए ज़रूरी आइडियाज़ और उस रास्ते पर आने वाले सारे चैलेंजेस पहले से ही उसे बता दिए थे। अलेक्जेंडर के अंदर अपने मेंटर की वजह से वॉरियर के ऐसे ऐसे स्किल्स आ गए थे जिनके छोटे से यूज से ही आधी से अधिक दुनिया जीत गया वो। इसलिए दोस्तों, लाइफ में एक मेंटर का होना बहुत ही ज़रूरी है। स्ट्रैटेजी फॉर सोशल प्रेस्टीज। दोस्तों, किसी भी इंसान को मास्टरी लेवल तक पहुँचाने के लिए सोशल तरीके से स्ट्रांग बनना बहुत ज़रूरी है। जो इंसान अपने आसपास के लोगों को इम्प्रेस करने की कैपेसिटी रखता है, जिसमें लीडरशिप की कैपेसिटी होती है, अपने साथ दूसरों को लेकर चलने की कैपेसिटी होती है, वही इंसान मास्टरी के लेवल तक पहुँच सकता है। यहाँ रॉबर्ट ग्रीन के बताए गए कुछ ऐसे लॉज हैं जो कि आपकी सोशल प्रेस्टीज के साथ साथ मास्टरी की राह भी आसान कर देंगे। नंबर वन, जीवन में नए प्रयोग करें। दोस्तों, इस बुक के author Robert Greene famous musician Mozart का एग्जाम्पल देते हैं। वो बताते हैं कि बचपन से ही बहुत टैलेंटेड थे मोजार्ट। उनके घर में म्यूजिक का एक एनवायरनमेंट रहता था, इसलिए उन्होंने बहुत ही छोटी एज में एक म्यूजिक की क्वालिटी सीख ली थी जो उस सेक्टर में बड़े-बड़े लोग नहीं सीख पाए थे। लेकिन म्यूजिक में भी सर्टेन चीज़ें थीं जिनकी वो एजुकेशन ले रहे थे। उनके पिताजी, उनकी बड़ी बहन, उनकी भी एक सर्टेन लिमिट थी।
जब मोजार्ट को लगा कि उन्होंने सब कुछ सीख लिया है, जितना उनके मेंटर के रूप में उनके पिता ने और उनकी बहन ने उन्हें सिखाया था, तो अब उनके मन में नए नए थॉट्स आने लगे। मोजार्ट ने म्यूजिक पर नए नए एक्सपेरिमेंट्स करना शुरू कर दिए। इस बात से उनके पिता नाराज तो ज़रूर हुए, वो नहीं चाहते थे कि मोजार्ट कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट करे जिससे समाज में उनकी हंसी उड़े, लेकिन मोजार्ट नहीं माने और उन्होंने समय समय पर अपने म्यूजिक के मीडियम से नई नई धुन निकालना शुरू कर दिया और लोगों तक पहुंचाने का काम किया। ऐसा करते समय कई बार मोजार्ट को बड़े म्यूजिशियन की जेलसी की वजह से इंसल्ट झेलनी पड़ी, लेकिन मोजार्ट अपना काम करते रहे। और दोस्तों, एक दिन ऐसा आया कि लोग उनके संगीत को, उनकी धुनों को बहुत पसंद करने लगे। ऐसा करने वाले पूरे एरिया में सिर्फ मोजार्ट ही थे। उनके पास जनता को कुछ नया सुनने को मिलता था, इसलिए लोग उनसे बहुत अधिक इम्प्रेस होने लगे और धीरे-धीरे वो पूरे वर्ल्ड में फेमस हो गए। इन्हीं नए एक्सपेरिमेंट के लिए मोजार्ट को आज भी पियानो की दुनिया का मास्टर माना जाता है। दोस्तों, ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि कोई भी इंसान जब किसी करियर में एंटर करता है तो उसका एम हमेशा ये होना चाहिए कि अपने मेंटर से आगे निकलना। वो जितना जल्दी पॉसिबल हो सके वहाँ के सारे नियम सीख ले और उसके बाद उस पर नए एक्सपेरिमेंट करने की हिम्मत करे। ध्यान रहे, नए एक्सपेरिमेंट हमेशा तभी करें जब उसके बारे में पूरी जानकारी हो जाए। सीखते समय अपने आप को एक छोटा सा बच्चा बना लें जो कुछ भी सीखते समय पचास तरीकों के क्वेश्चंस पूछता है। ऐसा करने से हमारे अंदर आई हुई हर क्यूरियोसिटी को हम अपने मेंटर के सामने रखेंगे। हो सकता है कोई ऐसी बात हमारे माइंड में आए जिसके बारे में मेंटर को भी ना पता हो, और फिर आप उस पर एक्सपेरिमेंट करने लगें और कब नए लॉ डेरिवेटिव हो जाएं इसका कोई पता नहीं। इसलिए अपने करियर फील्ड में नए एक्सपेरिमेंट्स करने का हमेशा ट्राई करते रहें। नंबर दो, लेजीनेस। दोस्तों, मास्टरी हासिल करने के लिए आपको अपने करियर फील्ड में ऐसे तमाम लोग मिलेंगे जो एक ग्रुप के साथ काम करना चाहते हैं। अपने काम के प्रेशर से परेशान होकर शायद आप भी उनकी हाँ में हाँ भर दें, मान लें कि उनके मिलने से काम आसान हो जाएगा। लेकिन ऑथर रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि ग्रुप में काम करने की डिज़ायर ज़्यादातर वही लोग करते हैं जो लेजी होते हैं, जो अपने काम को कर पाने में केपेबल नहीं होते हैं। वही लोग चाहते हैं ग्रुप के अदर मेंबर्स उनके बर्डन को बेयर कर सकें। ऐसे लोग हमेशा किसी ऐसे इंसान की सर्च करते हैं जो उनके लिए आकर सारे हार्डवर्क करे, उनको छोटा सा पार्ट दे करके उनके कामों से ऐसे लोग खुद प्रॉफिट गेन करना चाहते हैं।
रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग ऐसे लोगों से हमें अलर्ट रहना चाहिए। हमें हमारा एम पाने के लिए कुछ समय देना ही होगा। कहते हैं success पाने का कोई शॉर्टकट नहीं होता, इसलिए अपने करियर फील्ड के बारे में पहले सब कुछ सीखें, उस पर एक्सपेरिमेंट करें, प्रैक्टिकल करें। यही चीज़ें हमें सही रास्ते पर ले जा सकती हैं। नंबर तीन, लव फ्रॉम लर्निंग। दोस्तों, कोई आपसे कह दे कि आपको वो काम करना है जिसमें आपको इंटरेस्ट नहीं है, तो क्या आप उसे करना पसंद करेंगे? नहीं ना। इसीलिए इस रॉबर्ट ग्रीन हमें बताते हैं इस किताब के जरिए कि हम जिस काम को कर रहे हैं उसमें हमारा इंटरेस्ट होना चाहिए और सीखने से हमें प्यार होना चाहिए, लव होना चाहिए। इस दुनिया में जो सबसे ज़्यादा सीखता है ना, वही सबसे ज़्यादा सफल बनता है। सीखने का ये हुनर हमें अपने जीवन में पूरी तरह से उतार लेना चाहिए। राइटर हमें बताते हैं कि इस हुनर को सीखने के लिए ज़रूरी है कि हम सीखने से प्रेम करें। हम हमेशा नई चीज़ें सीखने का ट्राई करते रहें और उनको अपने जीवन में उतारें और success की नई उड़ान भरें। दोस्तों, हमें अपने करियर फील्ड में काम करते समय अपने आप को अपडेट रखने की ज़रूरत होती है। ये अपडेट्स ही हमें हमारी फील्ड में कामयाब बनाती हैं। अप्रेंटिसशिप के बाद जैसे ही life और काम थोड़ा आसान होता है, बहुत सारे लोग सीखने की और ख़ुद को अपडेट रखने के प्रोसेस की स्पीड कम कर देते हैं। ऑथर के अकॉर्डिंग जो लोग अपने इंटरनल नॉलेज को अपडेट करते रहते हैं, वही लोग मास्टरी तक पहुंचते हैं। और जो लोग इस प्रोसेस में चूक जाते हैं, वो जहां से शुरू करते हैं ना, वहीं पर ख़त्म हो जाते हैं। लेखक रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग जितनी दुनिया हम सबके बाहर है, उससे कहीं अधिक इम्पॉर्टेंट हमारे अंदर की दुनिया है। दुनिया की बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन हमें हमारे अंदर की दुनिया से ही मिलता है। इसलिए किसी भी इंसान को मास्टर बनने के लिए खुद से इंटरनल कनेक्शन बनाना ही होगा। दोस्तों, मास्टरी हासिल करने की कुछ स्ट्रैटेजीज इस तरह से हैं। अपनी बुक के आखिरी लेसन में रॉबर्ट ग्रीन मास्टरी हासिल करने की कुछ स्ट्रैटेजीज के बारे में बताते हैं, जिन पर इम्प्लीमेंट करके कोई भी इंसान अपनी फील्ड में मास्टर बन सकता है। तो आइए जानते हैं वो स्ट्रैटेजीज आखिर हैं क्या। Number one, connect to your environment. दोस्तों, अगर आप दस सबसे सक्सेसफुल लोगों के बारे में पढ़ेंगे ना, तो जानेंगे कि उनमें आठ लोग अपने एनवायरनमेंट से कनेक्टेड थे।
जब आप दुनिया की भागदौड़ से थोड़ा दूर होते हैं और नेचर से कनेक्ट होते हैं तो जो Mindset आपका होता है वो सबसे अलग होता है। इसलिए जो इंसान मास्टरी हासिल करना चाहता है उसके लिए ज़रूरी है कि जब भी समय मिले वो अपने आप को अपने अंदर से कनेक्ट करने का प्रयास करता रहे। नंबर टू, अपनी स्ट्रेंथ को पहचानें। दोस्तों, सभी लोग हर फील्ड में स्ट्रांग नहीं हो सकते। इस दुनिया में जिसने भी जन्म लिया है वो हर काम में एक्सेलेंट नहीं हो सकता, लेकिन कोई ना कोई काम तो ज़रूर होगा जो वो सबसे अच्छे तरीके से कर सकता है। कोई एक अच्छा इंजीनियर बन जाता है, कोई एक अच्छा डॉक्टर, कोई एक अच्छा कैमरामैन बनता है, तो कोई एक अच्छा राइटर। लेकिन सभी क्वालिटी हर आदमी में आ जाए ये ज़रूरी नहीं है। इसलिए इस बुक के ज़रिए ऑथर रॉबर्ट ग्रीन बताते हैं कि हमें अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना चाहिए और उसी पर हमें काम करना चाहिए। हम जिस काम में पहले से मजबूत होंगे वो काम दूसरे कामों की रिस्पेक्ट में हम और अधिक अच्छी तरह से कर पाएंगे और उसी में मास्टरी हासिल करने का ये सबसे शानदार तरीका है। नंबर तीन, हर छोटी से छोटी चीज़ पर ध्यान दें। दोस्तों, हम जिस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं हमें उस फील्ड की हर छोटी से छोटी बात पर ध्यान देना चाहिए। अगर हमारे अंदर इन छोटी से छोटी स्किल्स को सीखने की आदत हो गई ना, तो हमारे लिए मास्टरी हासिल करना बहुत आसान हो जाएगा। ये छोटी-छोटी चीज़ें उस लैडर की तरह हैं जिस पर चढ़े बिना हम मास्टरी जैसी मंजिल तक नहीं पहुंच सकते। ये छोटे स्किल्स हमारे माइंड में कलेक्ट होते रहते हैं और ये इन्फॉर्मेशन हमारे नर्वस सिस्टम का एक हिस्सा बन जाती है, जो कि मास्टरी हासिल करने में बाद में हमारी बहुत हेल्प करती है। नंबर चार, वाइडन योर विजन। दोस्तों, जब बात किसी कंपटीशन की होती है तो जीतने वाले और हारने वाले दोनों ही तरह के लोग मौजूद रहते हैं। एक कंपटीशन में पार्ट लेने वाले सभी पार्टिसिपेंट लगभग एक समान ही मेहनत करते हैं। वो सभी अपने स्किल्स पर खूब मेहनत करते हैं, लेकिन success केवल एक को ही मिलती है। इसका मेन रीजन ये है कि जो व्यक्ति जितना बड़ा सोच सकता है, जिसकी थॉट जितनी इन्फिनिटी हो सकती है, वो इंसान दुनिया भर के सारे कॉम्पिटिशन्स में आगे रहेगा। इस तरह के लोग कम ही पाए जाते हैं, लेकिन वो अपनी लाइफ में मास्टरी ज़रूर हासिल करते हैं। ऐसे लोग हमेशा अपने प्रेजेंट टाइम के काम के अलावा आगे की सिचुएशंस के बारे में भी पहले से ही सोच के रखते हैं। यही सोच उनको उनके रास्ते में आने वाली हर मुश्किल से बचा लेती है और वो अपने साथ अपनी फील्ड में चलने वाले हर पार्टिसिपेंट से आगे निकलकर मास्टरी तक पहुंच जाते हैं।
नंबर पाँच, दूसरों के अकॉर्डिंग खुद को देखें। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि यदि आप मैथमेटिक्स का कोई सवाल हल कर रहे हैं तो कई बार पूरा सवाल हम अपने अकॉर्डिंग सही लगाते हैं, लेकिन उसका आंसर सही मैच नहीं करता। फिर हम आंसर को गलत कह देते हैं, लेकिन ये पता लगाने पर कि जो आंसर किताब में दिया गया है वही सही है, हम फिर से ट्राई करते हैं और फिर से पूरा सवाल लगाते हैं, लेकिन आंसर फिर भी मैच नहीं करता। ये प्रोसेस हम कई बार दोहराते रहते हैं, लेकिन रिजल्ट वही निकलता है, जबकि किताबी आंसर ही सही होता है। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि हमारा माइंड काम करने की एक स्ट्रैटेजी बना लेता है और वो उसी को सही मान लेता है। हमारा माइंड अपने किए गए कामों को गलत मानने की कोशिश बहुत जल्दी नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि उसे एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों, इस बुक के लास्ट चैप्टर में रॉबर्ट ग्रीन बताते हैं कि हमें अपने आप को दूसरों के हिसाब से भी देखने का हुनर सीखना चाहिए। कई बार हम अपने आप को इतना सही मान लेते हैं कि सामने वाले की सही बात भी हमें गलत लगने लगती है। कई बार आपकी फील्ड में वर्क प्लेस पर आई हुई प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए वही पर प्रेजेंट कई लोगों के दिमाग में अलग-अलग सॉल्यूशंस होते हैं, उनके आइडियाज़ होते हैं। ऑथर के अकॉर्डिंग हमें सबके आइडियाज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए और उनके नज़रिए से भी एक बार प्रॉब्लम को देखना चाहिए। मास्टरी के लिए ये स्ट्रैटेजी बहुत ज़रूरी है और बहुत फ़ायदेमंद भी है। कंक्लूजन। दोस्तों, इस बुक की पूरी समरी सुनने के बाद आपके माइंड का लेवल कुछ ना कुछ चेंज तो हुआ होगा। कई सक्सेसफुल लोगों के एक्सपेरिमेंट से बनाई गई ये किताब अपने आप में किसी भी फील्ड में किसी भी टारगेट तक पहुंचने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बुक के माध्यम से हमने Albert Einstein, Mahatma Gandhi, Mozart, Leonardo da Vinci और अलेक्जेंडर जैसे महान लोगों के बारे में जाना। हमने ये भी देखा कि इन सभी की life इतना ज़्यादा आसान नहीं थी। सबके जीवन में स्ट्रगल था। सभी ने अपने स्ट्रगल पार करके अपने अपने सेक्टर में मास्टरी हासिल की। तो आइए एक बार फिर से हम देखते हैं कि हमने इस बुक से क्या सीखा। एक, कोई काम इम्पॉसिबल नहीं है। दोस्तों, हमने इस बुक में माइकल फैराडे की स्टोरी पढ़ी है। हमें पता चलता है कि उसकी life में कितना ज़्यादा स्ट्रगल था। कई बार हम अपने स्ट्रगल से परेशान होकर ये सोच लेते हैं कि जो हमारा एम है शायद वो हमको ना मिले, लेकिन रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि दुनिया में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि इम्पॉसिबल हो। जो आप सोच सकते हैं वो आप पा सकते हैं। इसलिए आशा है कि अगर आपके मन में भी ऐसे कई क्वेश्चंस आते हैं कि हमारे रास्ते की प्रॉब्लम्स हमारे टारगेट से हमको दूर कर देंगी, तो इस बुक की समरी पढ़कर आज से आप ऐसा कभी नहीं सोचेंगे और अपने टारगेट के लिए हमेशा काम करेंगे। दो, इंटरेस्टेड फील्ड।
दोस्तों, हमें हमेशा वही एम चुनना है जिसमें हमारा इंटरेस्ट हो। जिस तरह नदी के अपोजिट बहते हुए हम उसमें स्विमिंग करना बहुत कठिन हो जाता है, उसी तरह अगर हमारे मन में कोई और इंटरेस्ट है और हम किसी और काम को कर रहे हैं तो हमारा मास्टर के लेवल तक आगे पहुँचना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए हमेशा अपने जीवन में वही लक्ष्य बनाएँ जिसमें आपका इंटरेस्ट हो और जो आप बचपन से करना चाहते हैं। तीन, अप्रेंटिसशिप। दोस्तों, अपनी हॉबीज और इंटरेस्ट पहचान करके हमें उस काम के बारे में अच्छी तरह से, पूरी तरह से जानकारियाँ जुटानी चाहिए। हमें उस फील्ड के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। उसमें आने वाली समस्याओं के बारे में हमें अच्छी तरीके से सीखना चाहिए। सीखने का ये दौर अप्रेंटिसशिप कहलाता है। लेखक रॉबर्ट ग्रीन के अकॉर्डिंग अप्रेंटिसशिप उस फाउंडेशन की तरह है जिस पर मास्टरी के रूप में एक मजबूत मंजिल तैयार की जानी है। इसलिए अपनी अप्रेंटिसशिप के दौरान ध्यान रखें कि कोई ऐसी चीज ना छूटने पाए जिसका आप नॉलेज गेन ना कर पाएं। नंबर चार, एक समय में एक ही स्किल सीखें। दोस्तों, ये बुक हमें बताती है कि एक साथ कई सारे स्किल सीख लेने की गलतफहमियां हमें छोड़ देनी चाहिए। हमें एक समय में केवल एक ही स्किल सीखना चाहिए, अदरवाइज हम सही मायने में कोई भी स्किल ना ठीक तरह से नहीं सीख पाएंगे। अगर आपके मन में कोई और स्किल सीखने की बात आती भी है तो उसको एक स्किल सीख लेने के बाद ही लागू करें और उस पर काम करें। नंबर पाँच, सही मेंटर का सिलेक्शन। दोस्तों, हमें किसी भी काम में मास्टरी के लेवल तक पहुंचने के लिए एक मेंटर का बहुत इंपॉर्टेंट स्थान होता है। हमारा मेंटर हमें सिखाता है कि हमें अपने टारगेट की ओर बढ़ते हुए कौन-कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और कौन-कौन से चैलेंजेस हमारे सामने आ सकते हैं। हमारा मेंटर ही हमें उन सभी प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस से निपटने के लिए एक स्ट्रैटेजी बताता है, जिसे सीखकर हमारी मंजिल की ओर बढ़ती हुई राह और आसान हो जाती है। इसीलिए किसी भी फील्ड में मेंटर का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर छः, लोगों को सही पहचानने का हुनर। दोस्तों, जब हमारी सारी सक्सेसेस इंसानों के आसपास होती हैं तो इंसान भी उस सफलता का एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। इसलिए रॉबर्ट ग्रीन का मानना है कि हमें हमारे आसपास और हमारे वर्क प्लेस में मिलने वाले लोगों को अच्छे तरीके से पहचानने का हुनर सीखना चाहिए। कई बार हम उनको पहचानने में गलतियां कर बैठते हैं, जिससे फिर हमें आगे भारी नुकसान उठाना पड़ जाता है।
नंबर सात, अपने काम पर फोकस करें। कई बार हम अपने काम से ऊब करके लोगों को इम्प्रेस करने का प्रयास करते रहते हैं, जिससे वो हमारी गलतियों पर हमें कुछ कह ना सकें। लेकिन ये तरीका तो बहुत ही गलत है दोस्तों। रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं कि लोगों को इम्प्रेस करने का सबसे अच्छा तरीका आपका अच्छा काम ही है। हमेशा आप अपने काम से बोलें और अच्छे काम से लोगों का दिल जीतने का ट्राई करें। नंबर आठ, जेलेसी की फीलिंग। दूसरों को सफल होता देख कभी-कभी हमारे मन में जेलेसी पैदा हो जाती है। शायद हम पहचान नहीं पाते, लेकिन ये जेलेसी हमारे लिए इतना डेंजर बन जाती है कि हमारी मास्टरी की राह पर पहुँचने में सबसे बड़ी रुकावट बनने का काम यही करती है। तो हम अक्सर अपने काम से ज़्यादा उस आदमी के बारे में सोचने लगते हैं जिससे हमें जल्दी ही हो जाती है जेलेसी, और फिर उससे हमारा काम खराब होने लगता है। इसलिए हमेशा अपने अंदर इस जेलेसी की भावना को बिल्कुल भी जगह ना दें। नंबर नौ, अपने काम के लिए एक्साइटमेंट। दोस्तों, आप जिस काम को करते हैं उस काम के लिए आपके अंदर एक्साइटमेंट होना बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं है तो हमें उसको किसी भी तरह से जगाना चाहिए। बिना एक्साइटमेंट के किया गया कोई भी काम अच्छी तरीके से नहीं हो सकता। नंबर दस, नए एक्सपेरिमेंट करें। दोस्तों, हमें अपनी फील्ड के बारे में अच्छी तरीके से नॉलेज लेकर अपने मेंटर से आगे निकलने का टारगेट बनाना चाहिए। सही मायने में एक अप्रेंटिस वही है जो अपने मेंटर से आगे निकलता है। हमने इस बुक में सीखा कि कैसे मोजार्ट ने अपने मेंटर से सब कुछ सीखने के बाद फिर म्यूजिक के सेक्टर में नए नए एक्सपेरिमेंट किए और उन एक्सपेरिमेंट्स की वजह से दुनिया में वो पियानो की दुनिया के मास्टर बने। इसलिए हमें अपनी फील्ड के बारे में जितना जल्दी पॉसिबल हो फुल नॉलेज लेने के बाद उस पर नए नए एक्सपेरिमेंट करने चाहिए। इससे मास्टरी के लेवल तक पहुँचने की राह बहुत आसान हो जाती है। नंबर ग्यारह, लव फ्रॉम लर्निंग। दोस्तों, किसी भी काम को हम तभी सीख सकते हैं जब उससे हमारा प्रेम हो, उसके लिए हमारा इंटरेस्ट हो। इसलिए हमें हमेशा अपने काम के लिए लव को बनाए रखना चाहिए। जिस काम में हमारा इंटरेस्ट होता है, जिस काम से हमें लव होता है, वो काम हम ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहते हैं। इसलिए जब हमें सीखने से प्रेम हो जाएगा तो हम हर जगह सीखने का प्रयास करते रहेंगे और ये छोटे-छोटे सीखे हुए स्किल्स हमारे दिमाग में कलेक्ट हो करके हमको अपनी फील्ड में मास्टर बना देंगे। नंबर बारह, दूसरों को सुने। दोस्तों, कई बार हमें हमारे वर्क प्लेस पर ऐसी बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है जिसके बारे में हमें पूरी तरह से जानकारी नहीं हो पाती। हम उसके सॉल्यूशन के लिए हमेशा एक ही काम को दोहराते रहते हैं, लेकिन उसका सॉल्यूशन नहीं निकलता।
राइटर का मानना है ऐसे समय में हमें अपने आसपास के लोगों के आइडियाज़ को सुनना चाहिए। हो सकता है उनके दिमाग में कुछ ऐसा आ रहा हो जो आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे। लोगों को सुनने और समझने की जो आदत है वो आपको आपकी परेशानियों में उलझने से बचाए रखेगी। नंबर तेरह, अपनी मजबूतियों को पहचानें। दोस्तों, अक्सर प्रॉब्लम्स पड़ने पर हमारे अंदर एक डर निकल कर आ जाता है जो हमें उन सभी चीज़ों से दूर ले जाता है जिनके बारे में हमें इनफ इन्फॉर्मेशन होती है। इसलिए ये ज़रूरी है कि हमें अपनी स्ट्रेंथ का ध्यान रखना चाहिए और इतना कॉन्फिडेंस रखना चाहिए कि जो काम के बारे में जानकारी है वो काम हम कर सकते हैं। अपने अंदर की स्ट्रेंथ को पहचानना मास्टरी के रास्ते का सबसे इंपॉर्टेंट हुनर है। तो दोस्तों, वी होप इस बुक समरी से आपने बहुत सारी ऐसी चीज़ों को सीखा होगा जिनके बारे में आप पहले कभी नहीं जानते होंगे। आपको बहुत सारी ऐसी जानकारियां मिली होंगी जो आपको अपने वर्क प्लेस में मास्टरी हासिल कराने में मदद करेंगी। इस बुक की समरी की फीडबैक आप हमें कमेंट सेक्शन में दें जिससे हम अपनी क्वालिटी में सुधार कर सकें।